उस्वाकितम सुस्वाकितम सरीनाकितम गुरुदें गणेशी की मूर्दी से दीनों की सुनलो भगवन गुरु बर्पकार है सब से निराला पाया तेरा तरिवार है जग से निराला पाया तेरा तरिवार है बरिशादो प्रेमे अपार गुरु देव हमारे हो अभी रख दो सीरी परिहाद गुरु देव हमारे हो अभी रख दो सीरी परिहाद गुरु देव हमारे हो शुषा के तम गुरु देव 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 हमारे हो शुषा के तम गुरु देव हमारे हो शुषा के तम गुरु देव हमारे हो आपके चलिनों में भी शुषा के तम गुरु देव झाल झाल यह एक बार पुने निविदन किया जाता है समस्त नगर निवासियों से कलोनी निवासियों से जहां तक भी यह वाणी ब्रह्मनार आवाज पहुंच रही है सभी माताय मैंने भाई बंदू शिग्र तिशिग्र कथा पंडाल में पहुंचने किरपा करें अध्याने प्रम पूझने प्रम शुद श्री मांद्श्री प्यासि भ Σिमाराज आध्याने गुरू जी मंचा सिन हो चुके हैं अतै सभी से यह बारं बार निविदन केया जाता है कि सभी शिगरतिशिगर मेरे बाबा श्याम की कथा में पहुंचने किरपा करें और आज पंचम दिवस के इवड़ी सुंदर पावन बेला पर आज की कथा को शर्वन कर अपने जीवन को धन्य बनाए आए जो ये बच्चे खेल रहे हैं अब ही मेरा निवेदन है जो हमारे सेवदार यहां पर है मैं उनसे निवेदन करूँगा इन्य बच्चों को थोड़ा वेवस्ता बनाए बोली सची दरवाहर कीज़े हमारे सेवदार यहां बनाए झाल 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 थार झाल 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 रिपीट किजिए अमर्वागी गली गली में भक्स गणल दे भाव से बोले दूंदी गोलो में भी पोलू रादे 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 हमारो दंदे रादे रादे हमारो दंदे रादे रादे चंद चकोर रादे में तिरी दासिया उपवन गीत में गा रही लादो रखियो लाज अमारो दंदे रादे अमारो दंदे रादे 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 रन्दा भन्ले रादे रादे हमरो दंदे रादे हर कोई भोले रादे रादे हमार उधन कैसे मैं आप लोग पता है मुझे तो आज से ही बड़ी लगड़ा है दो दिन बाद मुझे आज से जाना पड़ेगा दो दिन का समय रह गया है पर सो ये सत्र ब्राम कर जाएगा सोले तारिक से पुने कटा है बहुत कठिन समय है मेरे लिए आप सबसे भी निवेतन है क्योंकि मेरा बिख्षा सत्र भी शुरू हो गया है दिख्षा सत्र में मुझे गाओं गाओं नगर नगर जाना पड़ता है ज़्यादतर तीन दिन का ससंग है कहीं पास दिन का है कहीं साथ दिन की तठाएं है तो लगा ठार का रिकन मेरे बड़ी भाव से आज हां दावा श्याम से बिंती करें और आज के सत्र का संखिनाद करें काड़ू वाले श्याम बिहारी कल काल में तेरी महिमा है भारी बड़ी श्याम बिहारी कल काल में है महिमा है भारी खाचू वाले श्याम बिहारी कल काल में तेरी महिमा है भारी बड़ी श्याम बिहारी कल काल में है महिमा भारी हारे हुए का तुम हो सहारा कैलाए जग में प्रभबालन हारे हारे हुए का तुम हो सहारा कैलाए जग में प्रभबालन हारा खाटो बाले श्याम बिहारी कलिकाल में हैं महिमार आदे मैं भी शरण में तुम्हारी पड़ा हूँ तारो ना तारो मर जी तुम्हारी में भी शरण में ते दे पड़ा हूँ तारो ना तारो जी तुम्हारी खाटो बाले श्याम बिहारी कलिकाल में तेरी महिमा है भारी ते खाटो बाले श्याम बिहारी कलिकाल में हैं महिमा भारी मेरे हे दे का अरिमान है ये निगाहों में बस जाए सूरत तुम्हारी मेरे हे दे का अभिमान है तो मेरे हे दे में बन जाए सूरत आजो पहर में तुमको निहारू बाते करू तो करू में तुम्हारी हाटो बहर में तुमको निहारू बाते करू तो करू में तुम्हारी हाटो बाले श्याम बिहारी कलिकाल में तेरी महिमा भारी हाटो बाले श्याम बिहारी कलिकाले है वहिमा भारी हमें पीत तुमसे कुई श्याम प्यारी तुमें पीत भाई तो होगी हमारी माया में लिप्टे कुई जीव हम है दया की नजर हम पे करना बिहारी माया में लिप्टे कुई जीव तुम्हारे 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 तर्दे करना भारे हाटो बाले श्याम बिहारी कलिकाल में तेरी महिमा है भारी हाटो बाले श्याम पे हारे कलिकाल में है महिमा भारे जब भी जनमनों बनू दास तेरा सेवा में अपनी रखना बिहारी काटो बाले श्याम पे हारे कलिकाल में है महिमा है भारे बाबा अश्याम चरने रती मोरे निस दिन बढ़ा हो अनोगर तोरे निस दिन बढ़ा हो अनोगर तोरे बाबा अश्याम चरने रती मोरे निस दिन बढ़ा हो अनोगर तोरे नेचे देन बाड़ाई अनोग्रफ तो उड़े बाबा श्याम ए मैया आज पाँचवी दिन की कथा सुन्ठे हो आनन्द में आजाना चाहिए पड़सरी कथा पूर रूप से ब्राम हो चाहिए आज हम बाबा श्याम के जनम निवर्स की कथा को सुनेंगे और पड़सरी बाबा श्याम का सीस दामिया से ले लिया जाएदा कोन है ये मौरवी नंदन आज क्यों के लिकालने है ये जीव आत्मा दिन पेती दिन बाबा श्याम के ख्याती बढ़ रही है वैसे तुम लोग बड़े पल्टू लोग हो ऐसा तु नहीं है करती हु तुमारा ब्रत में करती हु तुमारा ब्रत में उपकार करो मां मजधार में में अटकी बेडा पार करो ना जै मा संतोजी जै मा संतोजी करती हु तुमारा ब्रत में उपकार करो मां करती हु तिरा वेब्रत में सुईपार करो मां मजधार में में अटकी बेडा पार करो ना हे नमासन कोची, हे मासन कोची, हे मासन कोची गुरु बन गए है, चमयाजना, महिया, यह तो काम भू, रास्ते में बैठा हुआ, आपने वो दिखा होगा, कभी मंदारी देखे होंगे, वो ऐसे करता था साड़ी को, बोले क्या चाहिए, बोले साड़ी लाके दो, बोले साड़ी आपे, बोले जाब हाग पर आज संतों ने अपनी ख्याती को कहीं समाप्त कर दिया, कुछ संतों ने, समनी ने, संत नाम चमतकार का नहीं होता है, यह तो साड़कस बाले भी कर देते हैं, कभूतर का कच्छवा बना देंगे, कच्छवे का कभूतर बना देंगे, तो उससे भवान की प्राप्ती तो नहीं हो सकती है, और यहाँ आप चार घंटे देते हों, छोटा मोटा सोदा मत करना मेरी माँ, यहाँ से सोदा भी करना, तो यह करना हम किष्ण को लेके जाएंगे, आप तो बड़ा सस्ता सोदा करते हों, भगवान मुझे कार दिला दू, है न, भगवान मुझे पिलोट बनवा दू, नहीं, भगवान तो सुर्छ जानते हैं, सब के हिर्दे में भगवान का वास है, क्या भगवान नहीं जानते, तुम्हें क्या चाहिए, बोलो ना दीदी, जानते हैं न, हमें क्या चाहिए, यह सब जानते हैं, पर हमारी करम के दूसार, भगवान अमें उसका फल प्रदान करते हैं, जो आपने पाप करम कियें, वो भी आपको भूगने पड़ता हैं, पर यह कथा जो है, जो खाटूश्यान कथा है, इसे आप कोई भी सकाम इच्छा ब्रती रख कर सुन सकते हैं, बाबा आपकी सभी इच्छाओं की पूर्ती कर देते हैं, जी सकाम नर सुनहीं जगरवे, जी सकाम नर सुनहीं जगरवे, सुक्सांपति ना ना भी दिपावई जे सकाम नर सुने ही जवावई सुने साम नर सुने ही जवावई आप कोई भी मनुख कामना लेकर भी अगर इस कथा को सुनूंगे मेरे बाबा का नाम है लकदातार अबी कल की कथा में आप सुनेंगे आज की कथा में हम कोसिज करेंगे एक नाम बाबा का लकदातार है लकदातार का मतलब होता है लकदातार का मतलब देख कर देनी वाला मेरा परमार्तमा सदा देख कर ही देता है आप जो भी कोई मनुकामना है आज मैंने देखा कुछ माता हैं अपने अर्जी ला रहें थे राम नाम गंगा सरस बही जाए राम नाम गंगा सरस बही जाए कोई कोई नाहाए जामे कोई कोई नाहाए कोई कोई नाहाए काम को नहीं छुनना है यह बेटियों पिता के मुझार भी उससे कठा सुने हो ना आपका कल्यान निशन देखा आज मझे कई बेटियों का फोन गया गुरुदेर आज दूसरा दिन हो गया मेरे पिताजी प्याज खाते थे और आपने प्याज का चिकर करा तो मेरे पिताजी ने क्या दिया आज के बाद हम प्याज बनाएंगे हमने लस्टन पहरने प्याज अपने प्रोस में दे दिये हमने कि यह पहला कदम है आपका बेटा ज्यान ससना दुनिया में प्रबंच खोप करना परन्तु भगमान के सामने कोई प्रबंच मत करना खोप प्रबंच करो पर परमात्मा के सामने कोई प्रबंच न करो आप जिस छणवी कठा में आते हैं ये कठा आपको मुक्त कर देती है संत कहते है सत संगति से प्यार करना सीख लो जीवन का उद्धार करना सीख लो आपके जीवन में ये कठा आपका जीवन परिवर्दित कर देती है ये कठा आपको परमात्मा बनाने की कठा है श्याम कठा सुन्दर करता श्याम कठा कठा दर करता श्याम कठा संसे पिहन उड़ावन हारी संसे पिहन उड़ावन हारी श्याम कठा सुन्दर करता अब कच्छुनात ना चाहिये मोरे दीली बयान अनुग्रेह तोरे ये पंक्ति रोज भुला करूँ ये चुपाई रोज भुला करूँ अब कुछ नात ना चाहिये मोरे दीन डयाल अनुग्रेह तोरे बेटियों आज की कठा जरे भाव ससन्ना आज से गुरू और शिश्य करिस्ते का बचला जाएगा हमसे हमारी शिश्य अदिक्तर कहते हैं गुरू जी आप डारते हैं बहुत हो तो सद्गुन देव को तो ऐसा ही होना चाहिए गुरू कुमार सिश्य कुम्भ गड़ी गड़ी काड़ पिखोट अंदर हात सहारा देत बाहर चोट पे चोट अंदर हात सहारा देत बाहर चोट चोट गुरू कुमार सिश्य कुम्भ गड़ी गड़ी काड़ पिखोट अंदर हात सहारा देत बाहर चोट पे चोट ग्यान से सुन्दा अंगरी बेटियों सद्गुरु देव हमें परमात्मा मनाने का प्रयास करते हैं कैसे मिले वो आत्मा परमात्मा से मैं यह बात ना करो कैसे मिलन हो आत्मा और परमात्मा का मिलन केबल और केबल सद्गुरु के द्वारा हो सकता है गुरु अनेक हो सकते हैं सद्गुरु कोई विल्ला होता है ज्यान से सुन्दा मेरी वेटियों बड़े भाव से सुझा हमारा कल्यान क्यों नहीं हो पाता काम करना भुरा नहीं है पाबा क्याती है ग्रेह कारज ना आ ज़न जाला ग्रेह कारज ना जल जाला ग्रेह कारज ना ना जन जाला ग्रह का रजे ना ना जन जाला ते अती दुर्गम शेल विशाला ते अती दोरे लब शेल पिसाला ग्रह का रजे ना जन जाला ग्रह का रजे ना जन जाला ते अती दुर्गम शेल विशाला बेटी, जिंदगी में काम को करते चलो काम करना मत छोड़ना काम करते चलो, राम रटती चलो परमात्मा से मिलन हो जाएगा तुमारा आपने कभी बच्चपन में आपने सुना हैं पहले ही चक्किया नहीं आया करती थी पहले चक्की नहीं हुआ करती थी और और तो और घर घर में भी चक्की नहीं होती थी आपको वो मालूम नहीं है करके घुमाते थी चक्की माताओं तो प्रेसब करने के लिए कभी अस्पतालों में नहीं जाना पड़ता था अच्छा हम तो आज कल मैं मुंबई गया था कथा करने के लिए तो उन्होंने दिवार पर चक्की लगा रखे थी अध्यान से सुनना पहले चौपाल होती थी गौंग में महां दो तेन चक्की होती थी और माताओं थोड़ा थोड़ा उसमें अनडालती चक्की से पीस्ती जाती तो दो दो रानी और जेठानी गए दो रानी नहीं नहीं वहु आई थी गढ़ में हाँ दोनों ने स्टील का डिब्बा भरा और दोनों गई दोनों चक्की पीस्ती पीस्ती बीच में फंकी माले थी जेठानी के जेठानी के जिश सारा खा जाएगी क्या वो केटी जी जी तोड़ा सा अच्छा लग रहा है मैं खा लें में वो फंकी बार बार चक्की चलाती बीच बीच में फंकी मारती आप मुझे सच बताओ डिबा जेठानी का भरा होगा के दोरानी का भरा होगा बोलो ना जेठानी का भरा होगा ना कि दोरानी तो बीच बीच में फंकी मारती गई और दोनों वहां से निकभी इतनी देर में पढ़-ढ़-पढ़-पढ़ बारिस हो लागि एक तरफ दो धोरानी भें गए एक तरफ जेठानी भिगी और दोनों के दृब्बे धंकी पर गिर गई दोरानी जेठानी की ओर देखकर हसी करती है जी जी हमने कम से कम पेट में खातू लिया तुमारा तो सारा ही भिखर गया कहने का आर्ट क्या है ये कामना बासना रूपी चक्की को चलाते रहो और राम नाम रूप की फंकी मारते रहो जो तुम वो फंकी मारोगे, वही तुम्हारे साथ जाएगा, बाकी कुछ साथ जाने वाला नहीं है, जब जब तुम्हारे साथ जाएगा, बाकी कुछ भी साथ जाने वाला नहीं है, तुम्हारे साथ जाएगा, बाकी कुछ भी साथ जाने वाला नहीं है, तुम्हारे साथ ज मत परना क्योंकि जब जीव आत्मा किसी पाखन में पढ़ता है तो वो भगवान से दूर हो जाता है बहुत सरल है पर मात्मा को परना बहुत सरल है आज आप चाहूं कि ये शरीर है तुम्हेरा मुझ किस की ओर है ब्यासपीट की ओर है इस समें केवल आपके नजरों में ये ब फिर ये लोग नजरा आएंगे कि इतना ही काम करना है बस 365 डिग्री नहीं घुमना है तुम्हेरा से सुरू हुए बही पोछ जाओगे 180 डिग्री घुमना है अपना मुख पर्मात्मा क्यों कर दिना है बजन सब कर रहे हैं बजन सब कर रहे हैं ये ये प्यानों बजाने वा प्यानों बजाने का भजन कर रहा है, कोई आपके मुले में रोटी बना रही होगी, वो रोटी बनाने का भजन कर रही है, कोई भैस कुनब आ रही होगी, तो बोले भैस कुनब आने का भजन कर रही है, यह भी भजन है, जो जो करता है, वो भजन कर रहा है, और तुम भगवा कर रहे हैं एक ऐसा कोई नहीं है जो भजन नहीं करता है कि तंके कोने के जिस्ट जहां तन के सुद्ध ना रहे हैं जहां हम ताली बजाते बजाते के भल भगवान के नाम में डूप जाहें इसी का नाम तो किरतन है देवी सुनने ना आज की आज की बड़ी रसिक कथा है कथा में आये हो और कथा में आने के बाद भी अगर आनत की प्राप्ती ना हुई तो यह कथा भी कार चली जाएगी व्यत चली जाएगी ठाक का उल्टा क्या है? कथा और कथा का उल्टा क्या है? ठाक यानि ये कथा जीवन रूपी थकान को मिटानी वारी संत शिरोमनी गाते है चली जा रही है उमर देर देर चली जा रही है उमर देर देर पल पल यो आठों पहर देर देर चली जा रही है उमर देर चली जा रही है उमर देर देर जो करते रहोगे भजन देर देर तुम मिल जाएगा हो सजन देर देर राचे राचे बच्चे पन भी जाए जवानी भी जाए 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 बुणा पे कहोगा असर धीर धीर बुणा पापा बुरा आपा जिस सुन्दर काया पर तुम बहुत नाचती हुई जिहां लखना एक दिनी काया साथ छोड़ेगी गालों में जुरियां पड़ जाए विच्चुआरे की तरह से और जिस कहती हुँ नदा टेलर से टेलर भीया कपड़े जड़ा टाइट बनाना ये खाल ऐसे लटक जाएगी जैसे रजगुल्ला लटक गया हो कोई ग्राक नहीं होता जवानी का बुढ़ापे का जमानी में जब गोरी का जुमका गिरा तो उठाने वाले हजार मिल गए और बुढ़ापे में जब कमर टूटी तो उठाने वाला कोई नहीं मिला ज्यान लखना देरे हो ये उमर अपना काम कर रही है ये उमर अपना ये उमर अपना ज्यान करो कोई गई थी ससे की फ्रेंड हाँ पोच गई तिगरी में 20 साल पहले वह सीसा लेकर आई थी दरपन देखिए माताओं सोर ना करें ये उदर ये रख दो ना क्यों नहीं रख देखिए उसको उदर ये रख दो गई थी वह पढ़ापे में और मिया मिया सीसे बाले से कहने लिए भया सीसा दिखाए और उसने सीसा दिया दरपन देखा तो रोनी लगी ना ना ये वो वाला सीसा नहीं है उसमें मैं बड़ी सुन्दर लगते थी बड़ी खुबसूरत थी मैं लोग मेरे रूप लाड़ बढ़ने को देखे बड़े प्रसंचित हुआ करते थी उसने का मैं यह थोड़ा मेंगा सीसा दूं बोले हां और उसने पांस उरपे वाला सीसा दिया देख मैया इसमें कैसी लगती है बोले मरे मजा करता है इसमें भी तो ऐसी ही लग रही हूं जैसी उससी में लग रही थी वो वाला दिखा वो जो 20 साल पहले मैंने लिया था मैं बड़ी सुंदर लगती थी वो 20 साल पहले जो मैंने लिया था बोला मया इसमें सीसी का दोस नहीं है इसमें तेरे बढ़ाबगा दोस नहीं है उसमें सीसी का दोस नहीं है इसमें तेरे बढ़ापी का दोस है जहां से सुनना मेरी माँ भी असकी थोड़ी अवात हो रहा तो हल्कियोसी तो बढ़ाओ सीसी का दोस नहीं है उमर अपना काम कर रही है तुमें एक नई दिन वो मोद किरामी आएगी हाँ और एक भात और कहो हम रहा वाली माता हूँ साड़ी को अलवारी में मत सुझाया करो हाँ पहन लिया करो जो साड़ी का मन करा करे पता में कब यम का पास पड़ा है और मरते मरते भी मन रहे कि मेरी साड़ी टंगी रहे घ्यान है न आपको अभी कुछ दिन बीते हैं दो बड़ से पहले कोरोना काल आया था याद है अगर पती को खांसी भी आ गई न तो जी जी ने अगला कमरा दे गया सुनो जी उस कमरे मेरा ना मेरे कमरे मेरे आमत जाना तुम बही मात आएं हो बही मात आएं हो तुम कहती हूं ना जनम जनम का साथ है हमारा तुमारा ध्यान लख न अरे किस पर एहंकार करते हो रे जो लोग कहते थे कि तेहरे अब्रहमण भी जाएंगे तेहरे अब्रहमण भी लोगों को नहीं मिल पाई प्यार है तेहरे अब्रहमण भी नहीं मिले तिगरी में मैं मुझे मालूम है जब कुरोना काल आया था ससी जब मेरी एक शिश्या थी मेरी बहुत प्यारी शिश्या मुझे पता लगा उसकी मृत्ति हो गई तो तीन बेटों ने फोन करा था सपाई करनेों को अब मुझे पता लगा कि कुमराला से आगे उसके शरीर को सपाई करमचारी ले जा रही है तो मुझे से रुकार में गया था मैं गया और मैंने जाकर उसका अंतिम संसकार कराया मैंने देखा था वो मंजर आदमी यूही दुग्दाजी में आब आ के आ रहे थी मृत्यू कब है? मृत्यू कब है? अगर पती को खांसी भी आ गई तो पतिनी ने उस बतन को दस बार माचके पानी दिया था किस चिज का हिंकार करते हो? मृत्यू किसी के अधिन नहीं है वो आती है मुझे याद है एक दिन यह है ससी अब तो यह बदल गई है क्योंकि बड़े आलोग हो जाते हैं तो बदल जाते हैं यह नहीं तो पापा की बहुत प्यारी बेटी है यह सम मेरे दिल से लगे वे बच्चे हैं मैं 112 बेटियों का पिटा हूँ 112 बेटी मुझे मालूम है उनके दर्द का मैंने उनको महसूस किया है जब कोई बच्ची को अस्विकार कर देता है न तो मैं उसको स्विकार करता हूँ मैंने चुटे-चुटे बच्चे पाले है अपने जीवन में कभी मेरे आचल को जाकर देखना जब मैं सादना कर रहा था मुझे उसी समय इसके पती के बारे में मैं यह बैसे नहीं कह रहा हूँ बड़े उक्ता उससे कह रहा हूँ मैंने तुरत पोन के अधा ससी को ससी तुरत चलियाओ कालवली का तमाचा रखने वाला है और वो जो सदा मेरी सेवा में रहा अपने इसके बच्चे भी मुझे दिखाई नहीं देते हैं अगर वो यहां होता तो शायद मुझे मंच से भी वहां तक वहीं लिखे जाता है पूछ के देखना हूँ मैं यातरा गया था उसके साथ जगनाथ करना उसने पल-पल मेरा हाथ पकड़के ऐसे यातरा ख़ए कि असे पिता को यातरा करा देगे हम रुके नहीं थे जगनाथ करी जाते समय कही लास्ते में बस एक जगे हम रुके थे मैंने कहा था मुझे मिट्टी के बरतन दिखाए दिये थे आपको सची घतना बता रहा हूँ यह सची शाक्षी है पबन भी उस समय था और वो मिट्टी के बरतन में जैसे उतरा आप कहते हैं गुरु से संबंद नहीं होता मैं आपको सची घतना बता रहा हूँ मैं जानता नहीं था क्योंकि मैं उससे कभी पहले मिला ही नहीं था जीवल काल में उसने पुश्प बरसाने शुरू किये एक सुन्दर कुरसी पर मुझे बठाया कपड़ा लगा कर पहले से कुरसी तयार कर रखी थी दीप जला रखे थे उसने दीप जले हुए थे मुझे बठाया मैंने कहा बेटा साहित तुझे गलत फैमी हो गई है उसने कहा नहीं मेरे गुरुदेव आये हैं नहीं नहीं मैंने आपको कभी दिश्चा नहीं दी है उसने कहा गुरुजी पुर्वजरम का सम्मन तोट गया है पर सद गुरुदेव भगवान मैं जानती आप ही मेरी गुरुदेव हैं और वो हाथ पकड़कर उनने माला पैनाई दोनों पती पतनी ने चंडों को दोया था फूल वो बहुत निर्दन लोग थे फिर उंगली पकड़कर लेगी थी वो कख्ष के अंदर और जब मैं कख्ष में गया तो मैं यह सब लोग थे मैं घवराथ हो गई थी कख्ष में जाते ही उतनी बड़ी पृतिमा उनने मेरी लगा रखे थे मुले यह पहचानों आप ही हो ना मैंने की हाँ हो तुमेही तो उसने कहा गुदेव यह जनम जनमांचर का संबंध है आपका जोतिस बहुत बढ़ा विशे है बहुत बढ़ा विशे है जहां सब विशे समाप्त हो जाती है जोतिस की बिद्या बड़ी बिद्या है मैंने पवन से कहा था आट दस लोग साक्षी थे पवन पाँच दिन कहीं मत जाना तुम आश्रम पे रह जाओ मैं तुम्हें अपने संदक्षन में रखना चाहता हूँ जो कभी मेरे ब्रुद नहीं गया एक पल भी एक पल भी उन्हें कहा नहीं गुरुजी मैं कोई गाड़ी नहीं चला हूँगा कमल वहाँ पे था मोटी पंदतानी मा वहाँ पे थी मैंने की नहीं देटे मुझे काल गली ने संकेत देगी अजन मैं अपने साधना में बैठता हूँ तो मेरे गुरुदे मुझे आगा कर देते हैं जो मुझे जुड़े लोग हैं उनके बारे में जो रूपता रगजाता हूँ आप भविष्य नहीं देख सकते हूँ लेकिन मैं भविष्य देख सकता हूँ मैंने कहा था लोहा और बिजली मुथ का कारक बने दारी और पांच दिन में मुथ हुने वाली है तब उनने कहा गुरुदेव नहीं मैं आप आपको बचन देता हूँ और पता नहीं क्या कारण बना कि वो खंबे पे जो भी कुछड़ा हो मुझे मालू नहीं लेकिन हाँ एक पुतरी का दर्देख पिता जानता है शैद आजबो होता तो पता नहीं कितना और आनन्द होता मैंने इन बीटियों को पाला है मुझे इनके दर्द का पता रहता है जब मैं बग्गी पे जा रहाता पहले दिन यातरा करने तो मेरी कई बार आखों से आंसु आयते कई बार हो यह सुई जुराम रचिरा का ध्यान से सुना यह परमाहतमा का दिया जीरन सद्गुरु को मानो यमत मानो पर सद्गुरु की जुरूर मान दिना मेरा कोई मन आपको इमेशनल करने का नहीं था सच कह रहा हूँ आज आज सिर्बाद के सबह मेरे पास कुछ भी नहीं आज देखते हूं कैसे तैयारी करते हैं भागी रहती हैं मेरे गुर्देव आ रहे हैं यहांसे बहुत लोग जाए गए हैं इसी कालों में से मेरे बहुत लोग जाते थे अभी भी जाते हैं कुछ लोग उनकी सबकी निष्ठा वैसी नहीं है वो राद दिन तैयारी कर रही है जब कलश यात्रा में हमने माताओं को देखा उस से में लगा यह सच्छी की बड़ी प्रबल तैयारी है हाँ जनव मरन यस अप यस सभारी के हाथ है प्यारे आगे की उर्व सुद्धी जन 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 रसिक श्रोता बैठे अगर आप कहते हैं ज्यान से सुनना आज मैं आपको पंचम जिबस में ले जा रहा हूँ आज बड़े आनुद का विश्य भी है पर हम कही और प्रभा हो गया हमारी बात का पस इतना ही ध्यान रखना भगवान से इतना ही कहना है तेरे होने का ही तू निशाह हूँ में तू नहीं तू बता कहा हूँ में बताना प्यारे आपने माले भगवान पूतना को वो जगह देती हैं जो जगह अपनी माता को देती हैं सहज है वो सरल है उसे पाना भी बहुत सरल है अरे वो नहीं कहता आप आप कुछ कीजिए वो नहीं मांगता आप लड़ू चड़ाईए भगवान को वो कहता है पत्रम पुष्पम समर पे आमीं जीव आत्मा तो केवल मुझे पत्रम पुष्पम समर्पित कर दें उसमें कोई विधान नहीं दिया है ये तो विधान हमारे और आपके बनाए हुए योग्यवराम्रों के बनाए हुए है श्याम कठा के तेही अर्थिकारी श्याम कठा के तेही अर्थिकारी जिन के सत संगती अर्थिक्यारी जिन के सत संगती अर्थिक्यारी आवट एही पर अती कठनाए आवट एही सत अती कठनाए राम क्रपावे नू आए न जाए राम क्रपावे नू आए न जाए हमें जिन्दा नहीं अपनी उन्हें जिन्दा हमारी है हमारी प्राणों का रख सक वही वांके विहारी है का आए वो कौन कहता है उसे मुलाकात नहीं होती है कौन कहता है उनका दिदार नहीं होता आदमी यूही तबलगार नहीं होता है उनसे मिलने की अगर दिल में तमना तो पहला दबन नरसिंग का यूही अवतार नहीं होता माया से को छोड़ना नहीं चाहते हो बुड़ी बुड़ी हो गई हो अब एक बुड़ी आती बार बैठती पंका हिलाती फिर चली जाती पोतों को पकड़के बुड़ी हो गई हो तुम माया रूपी चने छोड़ना नहीं चाहती हो और कहती हो भगवान से मुलन हो जाएगा तुम्हारा कल हम देख रहे थे एक मैया चपल पहन के आई चपल नीचे रखे और धैर दिन उन चपलों पे जिर गई जो चपलों से इतना प्यार कर दें उन्हें भगवान कहा से मूल जाएगे जाएगे Always be careful भगवान को पाना है ना मैं यहा के कलोनी की मादाओं को देता हूं बीच बीच में जाती है घर भी चेक करके आ जाती है पती को भी चेक करके आ जाती है वहारी जीजियों ताली वजा दिया कभी छोड़ा नहीं उसके उपर कुछ कभी बिचान नहीं किया कता तो बहुत सुनी है पर परिवर्तन कभी आया नहीं प्रतम भाकती संतन कर संगा कता म भाकती कर संगा दोसी दिरतिमम कथाप्रसंगा कल कोई माता कह रही है ती गुरुजी उनने बहुत कता है यह सुनी यह पर आपकी कता तुड़ी अलवे नहीं है कितनी कठा है कल्यान क्यों नहीं हुआ तुमारा अरे जो बेप्पी कठा को सुनता है उसका परिणाम आता है मैं आगे के बार बार नाम है अरे भाई टे कर ले प्रणाम बिनाम हाँ भगवान तो भाई से सुवितार कर लेंगे ताली बजा देंगे कोई आवेश्टा नहीं आ गया नहीं कि जो जहां आए आठ बजे बुढ़ापे में घर से चलती हो और उपर से कहती भगवान में जाएगा ताली बजा देंगे कठी नहीं बुढ़ापे तक भी तुम फिरी नहीं हो पाती हो अरी तुम्हें तो चाहिए पांच बजे आओ आंगन भुहार दो घर में पोते पोती चैन में लें देते कम से कम यहां आकर बैठके भगवान का बचन तो कर लोगी पर वो तुम्हेरे बस की नहीं है हाँ पोते की पेशाव के कपड़े पहनने में बड़ा मजा आता है वो सुगंद जो आती हो तो गंगा जल में भी नहीं आया करती है सुगंद है अपने अपने जीवन की आपने किस सुवद को माना है आपने कैसा दर्पन पहना है किस अर्पन की बात करते हैं आप भगवान को खोजना नहीं पड़ता देवी भगवान में खोना पड़ता है में धून्डिता था तुमको कुंजूर बन में में धून्डिता था तुमको कुंजूर बन में में धूंडता था तुमकू, कथा में आओ, कि ररुदर निगाना जाए, आने बाले आते रहेंगे, जाने बाले जाते रहेंगे, तुम मन की पीती, फिर दे में राम वसाए रखना, मैं दर्पन और क्या देखू, दर्पन में दिल लगी को जगाए रखना में लोज सबराकर, सिंगार क्या कर, आज ससी कहरी कि जड़ा, कपडे बढ़ी आ पैन क्याना, मैंने की हम तो भई तैयार हो गए और हम पर बढ़ीया कपडे हैं नी यही वाले हो, तो खता कराने तो सिकार कराने, नहीं तो बहता देना लीजमें अब तो वो समय आने वाला है जब कपड़े ही खटम होने वाले ऐसे नहीं ऐसे नहीं जहां से सुनना जिस जिस नहीं भी उसे पाया जिस जिस महात्मा नहीं उसे पाया उसके सबसे पहले कपड़े ही उतरे है स्वामी राम किष्ण पंस ब्रम्हंस रहे हो जाए कोई भी महात्मा रहे हो महात्मा बुद रहे हो उन्हें कपड़ों का बहानी नहीं रहा मेरे पुच्य गुरुदेव भगवान कभी रिशी के स्वरवास्रम कुठिया नंबर दो मेरे गुर्दे भगवान ने तो शर्दियों में भी वो पेड के नीचे बैठे रहते थे हाँ, उन्हें कई कई दिन भी तो जाया करते थे क्योंकि वो परमास्रेनी को प्राप्त हो गये थे उन्हें यही पता नियता सरी पर कपड़ा है यह कपड़ा नहीं है कपड़ी का पता है ज्यान रखना वो केवल पवित्यता से मिलता है आज उसके मिलनी का पता बता रहा हूँ आपको भाव से बैठना मुलाकात आज आज आपकी पत्की हो जाएगी कहते हैं कथा के चोथे दिन भगवान पर कठ होते हैं कुछ कहते हैं कथा के पांचवे दिन भगवान पर कठ होते है ना तो भगवान चोथे दिन पर कठ होते ना भगवान पांचवे दिन पर कठ होते जब आप कथा में आए हो ना भगवान तो पिरकट होई गए थे तब ही कथा में आए तुम सब के हिर्दे में भगवान पिरकट हो गए थे तो ही कथा तुम ही यहाँ तक लेके आई है नहीं तो तुम आने है सकते थे पेट में दर्द हो जाएगा बस सुक्रिया करना आजाए मुझे तुने मालिक बहुत कुछ जिया है मुझे तुने मालिक बहुत कुछ जिया है मुझे मेरे मालिक बहुत कुछ जिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है, मुझे तुने दाता, बहुत कुछ जिया है, मुझे तुने दाता, बहुत कुछ जिया है, न मिलती अगर मुझे को इम दात तेरी, तो क्या थी जमाने में ओकात मेरी, तो क्या थी जमाने में ओकात मेरी, ये बंदा तुम्हारे सहारे जिया है, तेरा शुक्रिया है, तेरा शुक्रिया है, मुझे तुने मालिक बहुत कुछ दिया है, वो रात दिन दे रा है, पर कभी हमारा उस पर विश्वास इस दिन नहीं हो पाया, ये सुन्दर काया दी, ध्यान रखना बेटियों, वैसे तो काया ये मलमुद्र की फैक्टरी है, इसमें नोचित रहे हैं, हम रात दिन मल ही मल बना रहे हैं, आंके मल बनाती हैं, मुख मल बनाता है, कान मल बनाते हैं, नीचे की दोनों गुई काहीं मल बनाती हैं, इक राजा अपनी नगवी से दूसरी नगव में प्रवेश कर गया, जब दूसरी नगव में प्रवेश कर गया, विचार करनी लगा, मैं अपना मार्ग भूल गया हूँ, हे प्रवुग, मेरा मार्ग कैसे हुए हैं, सामनी से देखता क्या है, एक महात्मा की कुठिया वनी नहीं है, अब आज लगाई, पुझ्जी गुर्दिन, महराश्री, महात्मा ने कहा, अरे भग, बुले महात्मा से कहा, राजा ने, मैं अपना मार्ग भूल गया हूँ, और बारिस बहुत तेज पड़ रही है, राजन, बाबा, मुझे रात पर शर्णा कदी दे दीजे, जैसे इस सुबह होगी, मैं इस मार्ग से निकल जाऊंगा, महात्मा ने कहा, अरे राजा, तु जानता नहीं है, इस कुठिया में बहुत गंदगी भरी है, मल मुत्र है, गंदगी, गंदगी, गंदगी है, खूब गंदगी है, राजन, चले जाओ, नहीं, नहीं, केवल रात पर रुकना चाहता हूं, केवल रात पर के लिए श्र्णा गते दीजे, महत्मा ने कहा, यहाँ विष्टा है, पेशाव है, गंद के मारे रुका नहीं जा रहा, पर जो आता है, वो आता तो जरूर है, लेकिन फिर बाद में मेरी कुठिया छोड़ पर जाता नहीं है, पीछे वाले भी जड़ा ध्यान से सुनना मेरे प्यारे, यह कठा आपको आज भी काम आएगी, और आज के बाद भी काम आएगी, आता जरूर है जीव अपनी इच्छा से, पर इसे छोड़ना कोई नहीं जाता, नहीं नहीं, राजन केवल रात भर के लिए रोक लो, राजा ने कहा, महात्मा ने कहा, नहीं मैं जगे दूँगा, प्राधना करने लगा, तब महात्मा ने कुटिया को खोला, तो देखता क्या है, मल मुत्र भरे पड़ी है, मुक पर हाथ रख लिया, अरी मैं कहां आ गया, मैं कहां आ गया, उल्टी आ रही है, चार गोर गंद भी गंद भड़ा हुआ है, खड़ा हो गया, सुबह हो गई, कहा, राजन, सुबह हो गई है, अब इस कुटिया को छोड़ कर जाओ, बोले नहीं जाओंगा, उठ परे देशी तेरा वक्त हो गया, अभी तो जगाया तुझे, फिर शो गया, उठ परे देशी तेरा वक्त हो गया, हम परे देशीयों की यही है निशानी, आई गए चेले गए खतम कहानी, कोई गया हसते हसते कोई रो गया, चल परे देशी तेरा वक्त हो गया, जबे परे देशी तेरा वक्त हो गया, खात चाहते, आओ पिछिनी ती ताले वजा करगे, भोगो, को लेले कदात आर की, आई हो, बार बार पहले भी तू आया है यहाँ पे बार पहले भी तू आया है यहाँ पे देख आख खोल तेरा ध्यान है कहाँ पे अन्यमोली जीवन तेरा अन्यमोली जीवन तेरा व्यर्थ हो गया उठ पर देशी तेरा वक्त हो गया उठ पर देशी तेरा वक्त हो गया हाथ उठ आखे अन्यमोली जीवन तेरा अन्यमोली जीवन तेरा वक्त हो गया रिष्टे नाते तेरे यही रहे जाएगे कुट मू कगीला तेरे सात में ही जाएगे कुट में कभेरा तेरे सात में नहीं जाएगे बोज पाप बाला तू तो क्यों ढो रहा चल पर देशी तेरा बत्त हो गया चल पर देशी तेरा बत्त हो गया उच पर देशी तेरा बत्त हो गया बोज पाप बाला तू यू ओ बोज पाप क्यों ढो रहा तू पर देशी तेरा बत्त हो गया तुम्हे जाना पड़ेगा बोज शरीर कौन है कौन है बो बोज आम ही तुम तु है हम और आपी तु है वो जो जो जोपड़ी है वो ये देही तु है इसी में तो मलमुत्र भरा हुआ है कौन चोन न चाचा है जब किसी के पीछे हम जाते है न मुर्दे के पीछे जाते हो ना क्या कहते हो राम नाम अरे बोलो जोड़ से राम नाम सत्य बोलो यहीं बोलबे हो ना यह बेटियों आपने देखा होगा जब कोई मरता है ना उसके पीछे लोग फूल छोड़ते हैं यह फूल सर्जा के प्रतीक है देखो मैया लोग लेट आती हो रागय मत आया करो हमारी कठा में डिश्टर्ग होता है अधिकारी नहीं हो तुम कठा की इस तरह आम कठा करते भी नहीं है आपको इस प्रस्ट करते हैं पहली कठा अपनी जीवन में ऐसे कर रहे हैं हमें भीर भाड के कोई जुरूत नहीं है भीर तो नियताओं को चाहिए हमें तो भगवान के भगतों की जुरूत है क्योंकि मुस्तितना पूजन हो नहीं सकता है पर तुमारे दर्शन करके साइद मैं भी किर्थार्थ हो जाता हूं बेटा सारी दुनिया में प्रपंच करना वो भगवान तो तुम्हें अगर लोग कहते हैं न कलम से किसी माता ने कहा मुर जी मेरा आर्थी लेने में नंबर ही नहीं आता कहा जरूत है आर्थी लेने की ये जो दीप जलाया है ये बुझ भी जाएगा लेकिन जिसने अंदर का दीप जला लिया उसका दीप कभी बुझ नहीं पाता है बाहर का दीप उच जाएगा बीठियों लेकिन जिसने अंदर लो लगा ली आत्मा में उस परमात्मा से मिलने की उसका दीपक कभी पुस्ता नहीं है उसे कोई आवश्रिक्ता नहीं पड़ती कि मैं भी ठाली लूँ वो सीधा हाथ निकालता है और परमात्मा से कहता है यही मिरी जोती है इसको स्विकार कर लिए जैंगा वो सरल है लेट आने वाली माताओं से निवेदन कर रहे हैं दो दिन बचे हैं हम अरे हां तो हम दर्वाजा बंद करा देते हैं आताताईयों के लिए कठा केवल धर्मनिष्ट लोगों के लिए इसलिए तुम अना जीवन परिवर्टित नहीं हो पाता कठाएं को सुनते हो अलो अब भी भीर भार काहां चैन है तुमें घर के काम ने मटाई होई होंगी पती को रोटी बना के दिया ही होंगी और तब सोचा थोड़ा सा भगवान का नाम भी लिया मैं बजाओ ता लिए इसे रहने लिए बंद रहने लिए और महीं से पकड़ ले जिसे जो हां कोई नाव यहां पर एक तुम कठा मितना शोर मचाते हों कठा कोई बिधी नहीं है समझ रहे हो ना कठा तो जीवन की परमनिधी है जो इस कठा में आया जो भी आया वो भगवान का हो गया अले फिर आ रहा है अरे खटा कर ले भाई पर भाई अम्मत आजा नहीं धर कठा कोई बिधी नहीं है अब चारित्ता में कठा मत करना होती भी नहीं है कठा तो के वलिए है कठा का परिणाम आवे कठा का परिणाम कठा सुनूगी तो जीवन परिवत्तन हो जाएगा और कठा सुनने का परिणाम ये होगा आपका रिमोर्ट आपके हाथ में आ जाएगा अभी जो रिमोट दूसरे चला रहे हैं गुरुजी मेरे बाल यूँ सपेद नहीं हुए अरे तेरे बाल तो यूँ सपेद होगे भिरू सिंग तेरे बाल काले कहा है तुने कहा भगवान का मंधन किया बाल सपेद यूँ हो गए है अगर जीवन में कथा को सुना होता फिर बुड़ापे में इन पोते-पोती के चकर में ना पढ़ती फिर राम की तू हो जाती है राम ती रा हो जाता अभी तो बैठना भी नहीं आता कथा में तुमें अभी तो ये नहीं पता कि भगवान कैसे मिलती है भगवान कहते किसे समस्या तो ये भी ये भी नहीं पता भगवान किसे कहते है बड़म उनों बजगया थोड़ा सा धुमका लगा थोड़ी से रसगुले खाए और वा आगे चुप चाप फिर जासे की तो ये बैसे की बैसे रहा है कहां बदले तुम आंतरिक शुद्धी हुई नहीं उस पर बद्धुता को प्राप्त किया नहीं अरी बैड चाहा एक कारे करता यहां खड़ा करो खड़ियो ससी यहां से खड़ियो यहां पर यहां कड़ी हो कि जूटी दो पाखंड करने की नाम को पाखंडियों अगवान का नाम क्या दे हो मन, बुद्धी, चित, एंकार इनके बाद अंतयकरन और अंतयकरन के बाद परमात्म का दृष्यन उठाए घुमते रहे जीवन भर कभी आत्म सुद्धी दे नहीं कभी परमात्म का चंता निकिया नहीं नाच ने गाने तुम तु बुलो हलवा बाटूंगी जरूर, मा मुरादे पूरी कर दे, मैया तेरा ही हलवा खाने आएगी जी-जी, इतनी भूकी है वो, तेरा हलवा खाने आएगी वो, वो क्या चाहती है यह जो बाबा श्याम का पावंचरिचर सम्झे हो अभी आज बाबा का प्रकटू सब हो जाएगा, वैसे तो हम 9 से 12 दिन की कठा करते हैं पर यहाँ 7 दिन की कठा को हमने स्विकार किया है क्योंकि आपके बीच आये थे आपको जगाने आएए अभी समय है जाग जाओ उठ जाग मुसा फिर भोर भई अभुरेन कहा जो वैने कहा वो सूबत है जो सोबत है, सोई खोबत है जो जागत है, सो पावत है उठ नीद से अकिया खोल जरा और अपने प्रभू का ध्यान लगा ये पीत करन की रीत नहीं प्रभू जागत है तू सूबत है कब उठोगे पहले से पाप कम नहीं थे और मोबाइल ने तुमारे पाप बढ़ा दिये बढ़ा है पाप उसे सहच पाया जा सकता है उसे सरलता से पाया जा सकता है तुम सोचते हो प्रपंचों में भगवान मीलेंगे मिलते नहीं देव एक कठा दिया भगत माल में सिल्ले पिल्ले भगवान की अब कभी सुना नहीं होगा आप में कोई सिल्ले पिल्ले भगवान में होता है भगवान तु कहता है जो नाम मेरा रख दो मैं उसी नाम में प्रकट हो जाता हूँ एक जमीदार राजा की बेटी थी और उनके हाँ सफाई कर्मी भंगी जो आया करता था उसकी बेटी थी दोनों बड़ी अच्छे सक्षियां थी बहुत प्रेम करती थी एक दूसरे को एक दिन उनकी गाउं में एक महात्मा आ गए और वो मंदिल पर बच्चियां जाया करती थी महात्मा शाली ग्राम भगवान को इश्नान करा रहे थे किसको नियान रखना कमर सीधी करो अच्छे एक बात बचाना मुझे कभी तुम्हें उत्तर मिले तुम ब्यूटी पालल में दो दो घंटे बैट जाते ककड़ी लगाके और यहां तुम्हें बैठने में इतनी लज्जा थी सईसे बैठो सीधी बैठो प्रक्या मारा जब कमर सीधी होगी तो इस रीड की हटी में गणपती का वास है गजानल का वास है इस हटी में कमर सीधी होगी तो उस परमात्मा का मंतन और अच्छे तरह से हो जाएगा ध्यान लग नहीं पाता और मैं कोई नहीं कहना तुम ध्यान लगाओ दोनों बेठियां उन्होंने देखा गुरुजी भगवान शालिग रामकुष्णान करा रहे हैं एक बात लोग तुमारे इदुखों का एक और कारण है उसको भी मैं बताता पांच भगवान पांच भगवान पिंड की रुप में होते हैं पिंड जानती हो ना उनकी आकरदी नहीं होती है जैसे पहले भगवान है भगवान गडेश गडेश भगवान हमें घर में कौन से रखने चाहिए ऐसा नहीं मकान वनाया और दरवाजे पर गडेश जी बठा दी जैसे तेरे बाप के चोकिदार लग रहे हैं और हम अपने सनातन धर्म का अपमान करते हैं तबेवी भगवान को देखो एक बास्तो सासर में तो जुरूर गड़ना आई है वो आपको हम बता देंगे कि दोनों दर्वाजे की और अंदर और बाहर गणपती स्थापित के जाते हैं वो एक कारण बनता है जिन घरों में माताओं को संतान की प्राप्ती नहीं होती है उन माताओं को दरवाजे के आगे और दरवाजे के पीछे की और गणपती का वास करना चाहिए उससे उनको सिग्र संतान के प्राप्ती हो जाती है अरे ताली भी मरी मरी बचाओ हो जी जी मुस्कराते भी हो तो एरे हो श्टेज के करा तुम जो इतिना मुस्कुरा रहे हो क्या गम्मी जिसको छुपा रहे हो तुम जो इतिना मुस्कुरा रहे हो तुम जो इतिना मुस्कुरा रहे हो तुम जो इतिना मुस्कुरा रहे हो क्या गम्म है जिसको छुपा रहे हो तुम जो इतिना मुस्कुरा रहे हो कभी जैसे हम लोग फ्लाइट में जाते हैं, कभी मैं बिदेश कठाकन में जाओं, तो वहाँ एक मैया मिलती है, वो मुस्कराती है, उसका काम मुस्कुराना है, उसको कहते है, एरोल स्टेज, है न, वो मुस्कुराने का काम करती है, कोई आग बिल्कुल गंजा भी अती, वो मैडम प्रेस पानी, वो यह सर मैं भी लाई, वो फिर मांगता है पानी, तो वो मुस्कुरा के कहती है, यह सर मैं भी लाई, लेकिन मन मन में कहती है, गंजे, बस प्लाइट से बहार निकल, फिर तेरा से रोगा मेरे पैल की चपल होगी, तो बाहर तो निकल यहां से, फिर द स्मारी चर्col सुरू हो मुश्कुराकर पर शुबह जब शुरू होती है तो दोनों के तानों वार्नों में शुरू होती है पतनी गई वातरूम तो बचल्ड़ खोल घॉलके देखता है लेकिन तेरा बाप भी नहीं खोल पाएगा चिंतामत्कर ऐसा लगाकर अई ऐसा मुभायल का लोग लगागे है तो खोल नहीं पाएगा मैंने कल भी एक नेम बताया था अगर आप धन्वान बनना चाहते हैं जिन माताओं को संतान का सुख नहीं होता है उन माताओं को प्रभात सुभा सुभा शंकर भर्वान के परिवार का दश्षन करना चाहिए सुभा उठकर कनेर के पुश्पर कनेर का पुश्पर जानती हो देवियों कनेर का पुश्पर लेकर भगवान शंकर को चड़ाने से सिग्र चालिस दिन के अंदर कैसे भी माता हो वो गर्वन हो जाया करती है कनेर के पुश्पर से जो माताओं पुजा करती है शहद मिलाकर उनको धनकी प्राप्ति होती है उनको यश और किर्टी की भी प्राप्ति होती है तो पहले भगवान कौन से है जो पंडी जी आते हैं स्री शर्टिनायन भगवान की तठाकर आते हैं तो कौन सा सिब्लिंग गणेश देते हैं पीली मिठी के गणेश देते हैं कि पुजा हमें करनी जाहिए घर में सदा ये पांच भगवान पिंड के रूप में रखने चाहिए और चटा आपका इश्ट हो इस आपका एक होना चाहिए प्रणाम सबको होना चाहिए पर ऐसे भी नहीं है जैसे तुम आती हूं यहां पर ठाकर जी को टांग टांग कर मैं भकति नहीं बनी गहीं ना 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 इसका नाम भकति नहीं है दे रही हो कावा छिए अपने थाकर जी गूल मट tornar से और पार ली जी विसकेट स्थोत की फिलती नगी है इसका नाम बगती engh आणदो जब देखो जब नगां ऑं नानार को युद लचस्टे है कि अछो य०्छिप उसे में अधा चब देखू इंकानली बगती पाखंड की कोई तो पराकास्टा होगी कोई तो पराकास्टा हो यह रचा भक्ति है इसमें बड़े नियों में है बड़े नियों में है भोग भी पूरा देना पड़ता बगवान को थोड़ा सा दूद लेगी वामें थोड़ी सी मिस्री मिलाएगी भगवान के आगर सुभर साम रख देगी अगर तुझे खिला हूं तो तुमें खिला हूं तो मैया ठाकरजी को लेके सब जगे मत जाना आजकर नया सिस्टम बनाया माता है उन्हें टोकरी मिलागी है हाँ पूरे मार्केट में घूमती है ठाकरजी को लेके पता नहीं कहां कहां परश्ष होता है अच्छे इक और नहीं चीज़ आई है गुरुजी को गले में ठांग देती है और कुछ नहीं तो भगवान को गले में ठांग लेंगे जबकि घृष्टी माताओं को जब तक वो वैवाईक जीवन का आनंद ले रही है ऐसी माताओं को भगवान गले में ठांग नहीं नहीं चाहिए गुरुजी को गले में क्यों ठांग रही हूंने पाप में क्यों सामिल कर रहे हो क्यों उनकी कौन सी गल्दिय जो तुमने गरस्ट है ग्रस्त में तो नाजने कितने भी कार होती है कभी कभी भी गुरुदेव खोगले में मट्टा बैसे भी गुरुबीन भावनी धी तरही न कारा गुरुबेव खोगले में तरही न कारा गुरुबीन भावनी धी तरही न कोई गुरुबेव खोगले में तरही न कोई चाहि ब्रंच संकर्समोई तुनसी की माला गले में हूँ जैसे आप कैसे पता लगाओगी कि किसी माता के माते में सिंदूर है तो आप कह दोगी कि इसका कोई पती है ये किसी को वर्ण कर चुकी है ऐसी भगवत प्रेमी क्या करता है अपनी कले में कंठी को पेहनता है तो लोग जान जाते ही भगवान का हो गया है और भगवान इसका हो गया है आज इक माता जी का फोन आया था आपकी गली से इसी गली से गुरुजी मेरा पती रात बड़ बड़ाता रहता है मैंनी महिया उसे विचारे को दिन में बोलने का मोका दे दे रात में बिल्कुल नहीं बड़ बड़ाएगा पांच भगवान गणपती भगवान दूसरे भगवान सूर्य भगवान है ओम भासकर आये नमा कभी भी सूर्य भगवान को लोटे से जल नहीं देना चाहिए आपने सागर का नाम सुना होगा सागर से सूर्य भगवान को जल समर्पित करना चाहिए मैया जिनके बच्ची परणी में बड़ी कमजोर है उन माताओं को जल में गुलाब की पंखणियां मिलाकर सूर्य भगवान को अर्पित करना चाहिए जिन माताओं के पितरदोश लगा है उनको दो चावल रंगीन करकर सूर्य भगवान को समर्पित करना चाहिए और यह ध्यान लखना कि जल चड़ाती समय किस रूपे हो गए सुर्य भगवान पिंड की रूप में किस रूप में पिंड की रूप में जल चड़ाती समय आपके प्यारों पे छीटर ना आवे इस विशात्ता वे से ध्यान लखें तीसरे भगवान कोन है मा भगवती अम्भा प्रम्भा आप वैश्णो दिवी जाते हैं मनसा दिवी जाते हैं किस रूप में है मा भगवती पिंड की रूप में है पिंड की रूप में है अगर आपके पास पिंड नहीं है काली निठी के देशी की लगा कर और उनको सुखा कर लाल वस्र पहना कर शुक्रवार के दिन अगर इस्थापित क्या जाए तो उसमें लक्षनी सरस्पति और मा भगोती का बास माना जाता है चोती भगवान शंकर भगवान जिनकी घर में अगर अब मैं थोड़ा सा समय कम लुगा जैसे फ्याएजह जादा होना जायते हैं जिनकी घर में चान्दी के शिवलिंग होती हैं उनके घर में कभी दर्दता का वास नहीं होता है नर्मिदेश और सिंगलिंग आपकी हर इच्छा को पूरा करते हैं और जिनके शत्रू अधिक हो जाते हैं जीवन में जिने बहुत सत्रू बन गए हूं उनको लोहे के सिबलिंग की पुजा करकर उनको 40 दिन बाद गंदा में प्रभा कर दिना जाए और एक बात और जहां से सुनना वेवस्था बनाईये सहाब हाँ आप यहां खड़े नहों वेवस्था बन बाईये विश्या छूट जाता हमसे क्या बोलना चाह रहे थे क्या बोलना बताओ हाँ लोहे कर शुरी जिन माताओं की घर से दरिदता कभी जाना रही हो कमर सीधी करो जो लोग कहते हैं हमने रुभूत प्रियास कही है जीवन में कभी दरिदता नहीं गई है जरा एक नियम करके देख लेना ये सत्यकाम किश्र गोर कहता है मैंने हजारों लोग का जीवन परिवर्टित किया इसमियमत बिल पत्र के ब्रख्ष के नीचे माता पार्वति का वास माना गया है बिल पत्र के ब्रख्ष के नीचे शिवलिंग का निर्माण करूई से कहते हैं कोटी सूर्य यज के समानफल प्राप्त होता है जो माताएं बेल पत्र के ब्रश के नीचे सिबलिंग का निर्मार करती है और सुबह शाम उदीपक जलाया करती है उनके घर में कभी दरिद्रा का वास नहीं होता है ध्यान से सनना यह आज के बाद गुबारे मत लगवाना भाई पत्र पत्र यहां तो पहली बत्र तालिमे रागी रहें कहीं इधर से सांती मिलेगी तो इधर से पटक मामले बड़ा गड़ बड़ है अमरो हबालो अगली बार जब कठा करने आऊंगा कई बार पूछ लूँगा कहां कठा करने जा रहा हूं तालिमे रहें तो और पांच वे भगवान शाली ग्राम भगवान है नहां डखना यह शाली ग्राम भगवान सदा पूजा के आले में नहीं माता तुलसा के आगे हां कोन है तुलसा कभी हमने तुलसी कठा की थी नो दिन की तुलसी कठा की थी मैंने कोन है तुलसी भगवान शंकर की पुत्र बदू है जलंदर की पत्मी है ज्यान लगना तुलसी के नीचे आज भी अगर भगवान को भोग लगता है यहां तो मैं देखता हूं भोग लगता है एक बार भी तुलसी का पत्र जलता है नहीं भोग में और भगवान वो भोग स्विकार नहीं करते हैं जिसमें तुलसी का पत्र नहीं जलता है अगर जीवन में कभी भगवान को भूब लगाना है केवल गणपती भगवान को तुलसी नहीं चड़ती है गणपती भगवान को तुलसी नहीं चड़ती है क्योंकि माता व्रंदा ने शाप दे दिया था गणपती भगवान को शंकर्भग्वान पी भी तोलसी नहीं थोती लेकिन वैकुंद चतुर्दसी के दिन वैकुंद चतुर्दसी के दिन बैकुन चतुल्यसी के दिम रातरी के बारा बज़े कमर सीदी करो मेरी बेटियों अगर तुम्हें जीवन का कल्यान करना है तो कठाएं भोस्त नहीं होंगे लेकिन ये बिल्कुल अलग है आपको ओ दिन भगवान गणेश पर क्या चड़ाया जाता है भगवान शंकर पर तुल्सी चड़ाये जाती है और भगवान नारयन पर बेल पत्र चड़ाये जाते हैं रात के 12 बजे ये पारति के लिया की जाती है चार बज़े उठा कर अलग अलग लाल कपने मी बान कर भगवान के आले में स्थापित किया जाता है फिर जीवन भर कभी दरिद्टा नहीं आया करती है कि तो कि उस राजा की लड़की ने महराज जी को देखा उनके सालेगराम से बड़े पसंद आई कुछ जमादार की लड़की ने भी कहा गुरुजी के भगवान बड़े संदर है राज कमारी अब पोच गई बाबा बाबा आप हमें अपने भगवान दे दिए अब बाबा तो बड़े घबरा है कहीं ऐसा ना हो जावे कि मेरे ठाक रुजीन के पाछ चले जाए तो बोले राजा भगवान लोगे या सिपाई भगवान लोगे तो बोले राजा ही लेंगे सिपाई क्यों लेंगे बोले कल मिलेंगे अब नभी किनारे गए गोल गोल मोटे मोटे दो पत्थर ले आए अपने भगवान तो नीचे रख भी उन पत्रों को उपर रख दिया वो ले ये राजा भगवान है तो पूछ लिया बाबा इनका नाम क्या है तो वो ले इनका नाम है सिल्ले और इनका नाम है पिल्ले अब तो दोनों बेठियां भगवान को गोद मिलेती हैं और क्या कहते हैं मेरे सिल्ले पिल्ले भगवान भगवान मन रखियो अपने चर्णन में मन रखियो अपने चर्णन में तनी रखियो शीर रंदावन में मन रखियो अपने चर नगमे, मन रखियो स्री विंदावड में मेरी सिल्ले पिल्ले भगवान, भगवान, मन रखियो अपने चर नगमे, मन रक्यों अपने चर नण में तुम तो होना तुम तो होना करूँ ना नीधान तुम तो हो ना करूना निधान, गावनमया, निधान मन रखियो अपने, और आपको इस्पष्ठ कर दें, जब राजा की बेटी का विभा हुआ, तो जैसे मीरा भाई अपने गिर्धर गोपाल को ले गई थी, ऐसे ही राजा की बेटी, अपने गिर्धर, अपने सिल्ले भगवान को ले गई, अब बगगी में जा रहे थे, कहते हैं राजा कई बार आके देखता रानी, तो वो अपने बगगी में अपने भगवान को छुप वे परफ़्यों को सिए इंदिते, उसमेरे पुच आये, ऐसे और, इसले भगवान है। नदी में फ्यक के मारा अब जैसे नदी में फ्यक के मारा अब rani तो उतर गही मैं जाओंगी नहीं मैं कहीं जाओंगी नहीं में मड़ जाओंगी सब आए रflows इस यह क्या कर रही हो तो राजय ने ओलाना दिया अगर तेरा यह खसम इतना ही तुझे प्यारा है तो आब आदे इस तेरे खुसम को आज पिरकट होता देखना चाहता हूं और विचारी रानी रोरो के कहती है करू न करो किर्प करो मसीनाब मेरी सब कुछ तीरा कुछ नहीं मेरा सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा लाज मेरी प्रम तेरी हाल पि है और उसी समय जो सिल्ली भगवान उसकी पठर के थे आए और सब ने देखा आकर उसकी हिर्दे से चिपक गए दोनों सिलाबत रुप में आज भी खड़े हूं पिली साड़ी पहन के आई हो ना हाँ हो सकता है तुम्हे अपने आपको मीरा वाई समझ रहे हैं एक बो ले लो तमूर हात में तुन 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 मीरा वाई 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 देवियों सच कहूं मैं आपसे बेश बदलना आसान है पर परिवेश बदलना बहुत कठिन है मीरा जैसे ठाकुर जी उनके गरदर गोपाल देखें न आपने पांसो रुपे में आ सकते हैं पर मीरा जैसे भक्ती पांच हजार साल में भी नहीं आया करती है नहां से सुनना थोड़ी मेरा बोलने का तरीका थोड़ा बड़ा हट-पटा है सोच नहीं होंगी कोई महाराज मीठी बाते सुनाएगा कल एक माता कह रही ति गुर जी आप तो बहुत डाड़ते हैं किसी से उनकी मंजील का पता पाया नहीं जाता किसी ने मंजील का पता पाया नहीं जाता जहां वो है परिस्तों का वहां साया नहीं जाता पकीरी भी मुझे को मागने में शर्म आती है पकीरी भी मुझे को मागने में शर्म आती है तिरा हो कर तिरा हो कर किसी से हाथ पहलाया नहीं जाता तिरा हो कर किसी से हाथ पहलाया नहीं जाता सांस रूपी ट्रेइन कभी छुट सकती है मैया कल की कठा में आपने सुना कमर सीधी कलो देरी हूँ मुस्कुराती हुए यहां तो यह सोचना है हम तो किसी गुरुजी से कठा नहीं सुनने आएं हम तो अपनी पिता से कठा सुनने आएं और पता है सुम्मार के दिन में आपके साथ रहूँगा एक घंटा मैं आपके वीचार हूँ सुभह ग्यारह से बारह आप लोगों से मुलाकाट करने पता है मुझे मैंने अभी तुम्हें अपना परिछे दिया था एक सो बारह बेटियों का मैं विभा कर चुका हूँ आप से भी नीवेलन है कहीं भी कोई ऐसी बेटी हो जिसका दिभा धन के कारण ना हो पा रहा हूँ बर आप देख लिजिए गुरु पुर्णीमा पर हम जारे करनियों का विभा किन में आ रहे हैं बर आप देखिए हम के बल विभा करेंगे और बेटियों जो गुरु की शर्ण में विभा होता है वो सामान्य विभा कभी होता ही नहीं है आज एक मा कह रही थी गुरु जी कठा में मैं बहुत लेट पोच पाती हूँ मैंने कहां देवी बिहारी जी की महफिल को बिहारी जी सजाते हैं और कठा में वही आते हैं जिसे बिहारी जी बुलाते हैं कहां बस की है? कैसे चुटे फरवार? और जगे कही है, भी नहीं है, यहाँ तो तुम ने एक काम करो जो यहां नहीं आसती है तो जरूत नहीं है है यहां आने की बहुत चेमी कई Really कहीं जगे भी नहीं है, आप कहां जाके बैठोगे, रोड पर बैठोगी, क्या तो मोबाईल में अब सब मत कर ले ना कभी कल को मैं यही बाटिस अब गाया हो गोर भक्ति चिनल डालना है यहा तो कुछ भी नहीं दरदस बीगे में हमारी टेंट लगते हैं कथाओं के फिर कथाएं होने जा रही है, बड़े बड़े गुरु जा रहा हूं, पहले से जहां कथाएं आरम बोदी हैं, उन्फिर मशिन होगी है, मेरे गुरु देव आने जा ले हैं, मैंने कहा था न, बास्तली रखिये, आपको मा, आपको बहन जरूर मिल जाएगी, और दसदा लोग भी ऐसी कथा सुनते हैं शांती से, जैसे आप सुनने हैं, थोड़ी वो तो हल चल होती, रास्ता है तो निशन थे, लेकिन हमारे भी प्रपंडिश जी एक बार इनके लिए ताली बनाती से, और पीछे वाले भीया तो बहुती, राम दासना, राम प्रशाद, जो दंडा लेकर जिन लेकर, धन सिंग जी, राम प्रशाद जी, जो भी है, सब के नाम तो नहीं जान पाया हूं, लेकिन वेबस्था, हां, मारते किसी को नहीं, लेकिन दंडा है सो दिखाते जैसे पढ़ने वाला है, कल तो मैं भी जा रहा था न, तो जैसे उन्होंने कोचे को डरा रहे थे, ताली बजा देशे, महाव से बैठ जाना, कल के कथा में हमने सुना था, कहां तक पोचे थे, जी, भगवान का नाम मूरारी पढ़ गया था, क्योंकि भगवान में मुर्ण नाम की देटे का बद किया था, यह कथा यहां तक सुनीदी शायद है, या और कुछ सुना था, क्या बोली बिटा घरा बोलना, बोल दीजी कोई भाद न, आप तो पिटा के सामने बोलनी में मेरी पुत्री क्यों संकोच करती है, बोल दीजी, हाँ, वो तो हमने सुना दिया था, गटोच कच की शादी खोगी थी, अच्छ अच्छ, ताली ना दाती से, गटोच कच की नहीं थी, गटोच कच के बाप की हुई थी, ताली बिटाती से, भीम की शादी, माता हिडंबा से हुई थी, और गटोच कच का जन्दम हुआ था, उन्होंने अपनी कल की कथा में हमने सुना था, कि माता ने सन्यास लेने के लिए कहां, ये कथा सुनी थी ना, माता ने कहां पुत्र, मैं सन्यास लेना चाहती हूं, और तुम अपने पिता से, आज्या लेके आओ, कि मैं सन्यास कैसे लेना, देखो जगे तो कहीं नहीं है प्यारे, ससी, जड़ा पीछे जगे बनाओ, किसी तरह लोगों को बैठाओ, भहिए यहां कपड़ा बिचा लो, अब यह ससी की कमी है, इतनी छोटी जगे में कथा रखनी तो लोग कहां बैठे हैं, ताली बताते हैं, मैंने लीनू, मैंने लीनू, गुविंधा मौल, ए मैया, आज वो हमारी एक माता बैठती ती आगे, वो कहां गई आज, आज आई नहीं क्या हो, कहां हैं, अरी मैं यह दर्शन तो करा दे मौई, मैने लीनू, गुविंधा मौल, सकीरी मैने, लीनू, गुविंधा मौल, मैंने लीनू, मैंने लीनू, गुविंधा मौल, सकीरी मैं लीनू, गुविंधा मौल, कोई कहे चुपके, कोई दुपके, दुपके कोई दुपके के, रम मेने लीनो, मेने लीनो बजाके धॉल, सकीरी मेने, लीनो गोमिन दामो, रादि कैये, मेने लीनो, कोई दुपके कहती हो ताली नगा दिए और मैंने लेनो बजा के ढोल ठाकी रेमेने लेनो गुमिन्दाम। मैंने लेनो बजा के ढोल अचै है मैंने लेन गुमिन्दाम। कोई कहे कारो कोई गुरो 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 आρη मेनी लीनो मेने लीनो लाल अनमो सकीरी मेने लीनो गोविन दामो मत उचांके मेरी मैं आऊ प्रताव अगने आड़ी जाली की नीए अरी कोई कहें सस्तो कोई मेंगो मेंगो कोई कहें सस्तो कोई कहें मेंगो मैंने कोई ऐसा काम ने किया और मैंने क्या किया मैंने लीनो तराजू तोल सकीरी मैंने लीनो गोविन। कोई कहे सस्तो, कोई कहे मेंगो आरी पीछे वाली मैहा, तुम ऐसे उधास बैटी तुम्हारा आधार काट खो गया क्या हाथ उपर करो न और यह मुझे पीछे जो मोटी मा बैटी है यह तो मुझे लगता है वो आश्रम से जुड़ूई है पहले यह तो बड़या डांस करती थी मुझे वही लग रही है यह पता नहीं कोई और हो पता नहीं कोई कहे सस्तो सस्तो कोई मेंगो मेंगो कोई कहे सस्तो कोई मेंगो मेंगो अरी मेनी लीनो तरादियू तो जखी दिने लीनो गो बिंदा मूँ तो जखी दिने लीनो गो बिंदा मूँ तो जखी दिने लीनो तरादियू मीरा के प्रभु गिर्धरिना गए पीत लगन रंग रही मेरे प्या गए रंग रही ऐसी रंग में रंग गई रे मीरा आई पिया के दे ये मीरा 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 के प्रभु गिर्धरिना गए मीरा के प्रभु गिर्धर गए ये तो आवे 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 प्रेम के मौ सके री में निनको बिंदा हाथ पर राधि राधि शामा शामा राधि राधि राधी रादी शामा शामा राधी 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 ये तु आभे प्रीम की मोः सकीरी में मीलीनो गोईर मोट आनी है, आएगी एक दिन, जान जानी है, जाएगी एक दिन, ऐसी बात तो से ना जिन्दिगी एक सफर है सुहना, हस्ते गाते कथा से तुम जाना, कले लोट कर रही पर है आना पड़ सुराम नाम का नाम सुनाएंगे, हरी नाम की तुम्हें मिस्री खिलाएंगे अपनी भक्ति का मन यू लगाना, जिन्दिगी एक सफर है सुहना अपनी भक्ति का लगाना, जिन्दिगी एक सफर है सुहना माना की अंधिरा बहुत गना है, लेकिन चिराग जलाने को कहा मना है ऐसी मुश्कुराती रहे ना पर कल से मुश्कुराना थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि कल की कथा बहुत दर्द की कथा होगी आपने सुना था, भगवान ने कहा की मुश्कुराती की पुत्री हो, नाम है मौरवी क्या नाम था? मौरवी, एक नाम है इसका काम कटं कटा, क्या नाम है? काम कटं कटा, प्यारे भगवान ने कहा इस से विजय पाना मेरी ली भी कठिन पड़ गया मैं दुर्जे हूँ, मुझे कोई जीत नहीं सकता, पर इसके आगे मुझे भी सिलेंडर होना पड़ गया किसने पुछा प्रभू? ऐसा क्या हुआ प्रभू? युदिश्टर कहते हैं के शव इस मुर्वे की कठा आँक हमें जरूर सुनावे वैसे एक कठा ये भी आती है, दीपावली से पहले एक दिन पहले नर्का सुर्का बद किया गया था भगवान की द्वारा जब माता सत्यभावना ने आज्यदी वद्री नारैन में तो महा भगवान के सरीर से माता एकादशी पिरकट हुई थी एक कठा एकादशी की भी आती है और आज भी शाहर में लगता एकादशी है आज ही कादशी भगवान कहते हैं जब मैं इसकी पिता मुरुका बद करने गया देखो बेठे आपसे प्रात्रा करें कि थोड़ी देर और प्यार से बैठिये और बड़े भाव से आज क्योंकि हमें प्रकटु सब बनाना है तुम्हें भी इंतजार है तुम्हें ग्यारों से कप फुर सकत ना हम अपने गम से चलो अब हो गया मिलना ना तुम खार ली ना हम खार ली ना हम खार ली निहां से सुनना मेरी महता हूं जगह कहीं बची नहीं है के सब कहते हैं युदिष्ठिर ये माता कामाख्या की अराधना करती है अगर आज भी माता हैं ग्रस्ती लोग पेले पुष्पले कर माता कामाख्या की अराधना कल नहीं तो इनके जीवन में कभी कोई कमी नहीं है सिदे बैठना मेरे बेटा बाभ पुलवक बैठना अपने बच्चों को पनी खोद मिले के बैठना हमने कल भी कहा था जिन माताओं को कोई पीरा होगी आज उनियुम बताएंगे जिनके घुटनों में दर्ग रहता हो सिदी ना बैठ पाती हूं आज उनको बनियुम बताए इसे उनका जीवन सदा के लिए ठीक, 40 दिन ही उपाई करें ना बसुम भगवान कहते हैं युदिष्टर इस काम कटंकटा से तो मैं भी नहीं जीत पाया जब मैं इसका बद करना चाहता था तो इसने अपने खड़क से मेरे असारंग धनुस को तोड़ दिया ये माता कामा क्या की वो बाशना क्या कर दिया मेरा असारंग धनुस इसने तोड़ दिया मैं इसके पिता को अगनी दान देने दा रहा था उसी समय ये काम कटंकटा प्रकट हो गई और मुझसे युद करनी लगी मैं इसे जितनी पा रहा था अंत में अंत में मेंनी क्या काम किया मैंने अपना चक्र सुधर्षन उठाया और जैसे मैं चक्र सुधर्षन उठाकर इसकी ओर दोड़नी लगा उसी से में माता कामा क्या प्रकट हो गई वह भास लीव किष्ण रुक जाए प्रभू रुक जाए घूर अनर्थ हो जाएगा प्रभू अगर ऐसे इस काम कटंकटा का बत हो गया तो कलियों के अवतारी का अवतार नहीं हो पाएगा प्रभू प्रभू आप जानते हैं ये काम कटंकटा आपके होने वाली दादी है प्रभू ने कहा हाँ दीवी इससे कहो कि अपने खड़क को फैक दे माता काम क्या कहती है पुत्री अपने का खड़क को फैक देजिए अन्यता आज तुम्हारा बत इसी च्छनफ हो जाएगा तुम जानती नहीं हूँ ये ये तु नननकिष्ण है इनसे कोई विज़े प्राप्त ने कर सकता क्योंकि ये श्यम नारायन है ये नारैन है इनसे युद में जीता नहीं जा सकता कहा मा इन्होंने मेरे पिता का बद किया है तब माता का मा क्या क्याती है चूट जाए ला मुक से कोई खोटा भिचन वर्न आखों में जल भर निकल जाएंगे तूट जाए ना माला कहीं प्रेम की वर्न बिगडी को हम यूँ बना पाए बरन बिगडी को यूँ बना पाएंगे खुल जाए ये मुठी भरी लाख की बरन बिगडी को तुम यूँ बना पाएंगे मरन भिगडी को तुम यूम ना पाई छुट जाए ना काया कही मिट्टी की छुट जाए ना काया कही मिट्टी की बन अनमोल रिस्ते ए मैया शरीर गया तो रिस्ते सारे समा पूल गएंगी कामख्या मा से कहा मा मुलिहा मुझे छमा करा दीजे हे ये दुनन्दन मैं आपको पैचान नहीं पाई मुझे छमा कर दीजे आज ये दुनन्दन कहते हैं देवी जाओ मैंने तुमें छमा किया है जाओ अब देथ ते राज भूम अश्र के पत्र को राजा मुनाते हैं उनिके शन्रक्षन में तुम रहो आज किसम ने कहा देखिएगा ये जुक कथा अब चलेगी बड़ी इंपर्टेंट कथा है मिस ना हो जाए आज हमारी पैड़ वाले भी या आपको बड़ी सुंदर सुंदर भशन हार्मोन इंबोसरी आर्गन वाले भी या आपको इतना नित्य कराएंगे बस आप नित्य करते रह जाएंगे ताली बड़ी जाएंगे का प्रभू आप क्या चाहते हैं कि ये सब कहते हैं मैं ये चाहता हूं कि इस घटोचकचका विवाब कामाख्या के साथ होना चाहिए इस घटोचकचका विवाब मोरवी के साथ होना चाहिए कहा प्रभू जैसी आपकी इच्छा परन्तु याद लखना उसकी दस हजार मंजिला इमारत है हर इमारत की हर दर्वाजे पर सीज कटे हुए पड़े है जो उसको उत्तर का जबाब नहीं दे पाता है प्रवाजे पर टांग लेती है तो कहते हैं गटोचकच बड़े पुद्धी जीवी है ऐसे कल्यूग में तो लोग बुद्धी का उप्यों गलत करते हैं दो भाई थे और वापस में बिटवारा हो गया बड़े भाई ने कहां सर्दियों की दिन थे भाईया दिन में रजाई तुमारी रात में रजाई हमारी अब वो बड़े सांत श्रभाब का था छोटा वाला उसने कुछ नहीं बोला अब मारा दिन में किसी ने जाई उन्हें की जुरूत पड़े अब वो दोनों बड़े वाला जो था वो रात में खर्रांटे मार कर सो गया वो लव यार भैस का भी बटवारा कर लो वो ले भैस का कैसे बटवारा हो तो बड़े भाईया ने कहा आगे से भैस तुमारी पीछे से भैस हमार में अब वो विचारा रात वर नियार काट के लाता और वो उसको खिला दा और वो विचारा दूद निकाल गर पी जाया करता पर छोटे वाले की पतनी बड़ी चतुर थी, आजकल माताइं बड़ी चतुर होती है ना, तो बहुत चतुर थी वो, उसने कहां, जेट जी, दिन में रिजाई हमारी है, और जब साम का नमबर आते, उसमें चार बालटी पानी दे गेर दी, अब रात पे तुम रोल लो तुमा पती से कहती तुम एक तरह पटो तुमरे बसकी कुछ बटवारा करना नहीं है, और जैसे दूद काड़े व भैस के सिर्फ हमारे डंडे, व भैस बिदग जावे, लात लगे जेट जी के कान पर, बूले हम तो अपने हिस्से को, ये तो हमारी है ना, अगे से, हम अपनी को मा प्रेवे, आपकी आग्या है तो बस मुझे एक काम करना, अपना हाथ मेरे सीस पर ब्रदमान कर दीजे, सद्गुर्दे भगवान, हे किश्मत, अगर तुमारा हाथ मेरे सीस पर होगा, तो कठिन से कर्षिन प्रिस्थिति में भी हम जीत जाएंगे, कितनी भी कठिन इस्थि इस्थिति आजावे, हम जीत जाएंगे, और भगवान ने क्या काम किया, कहा, जब तुमें मेरी आवश्क्ता पड़े, तो मन ही मन, इस द्वादस मंत का जाप कर लेना, कौन सा मंत है? ओम नमो भगवते वासुदेवां ओम नमो भगवते वासुदेवां ये तीन अपने सेवादार को साथ में ले गए हैं, सुर्याक्स वालख्ये और मदुहर गए हैं, जाकर कर्ण प्रणवा नाम की राक्ससी मिली है, जैसे भवन में प्रविश करने लगे हैं, इसने चारो और से घेरा बना लिया है, ठेरो ठेरो तुम अंदर प्रविश नहीं कर सकते हों। आपकी मौत आने में जादा समय नहीं लेगा, क्योंकि जो हमारी रानी है मौरवी, काम कटंकटा, अगर आपने उसके प्रसनों का उत्तर नहीं दिया, तो उसी छणवों आपको मृत्यू के घा टुका देगी। मौले जिन्दगी की बस इतनी सी कहानी है, जब तक मौत ना आये, जब तक मौत की महरवानी है। मौले अपनी नाने को बुलाईए, अपनी महराने को बुलाईए, तो पहले जब सामने से काम कटंकटा आई है, मौर भी आई है, तो ये मुस्कुरा रहे हैं। ये मुस्कुराने लगे, काम कटंकटा आई है, उन्होंने कहा, पहले में तुम मेरी बुद्धी का परिशन लो, और कोई ऐसा प्रसंद करो जिसका मैं उत्तर ना देता हूँ, ऐसा कोई प्रसंद करो। इन्होंने कहा, देवी, भगवान के नाम का श्मर्ण किया, इन्होंने कहा, देवी, मैं एक ऐसा प्रसंद आप से पुछता हूँ, एक इस्तरियों पुरुष थे, कठा ज़रा ध्यान से सुनना, तुम आरे पास सुत्तर हो तो तुम भी देना मेरे पास तो नहीं है, वो दो पति पत्नी एक साथ रहा करते थे, एक दिन क्या हुआ, उसकी पत्नी गर्वनी हो गए, नो महा बाद उस पत्नी ने एक लड़की को जनम दिया, लेकिन जब लड़की को जनम दिया, उसी समय, उस कर्णिया की माता की म्रत्य हो गई, कहते हैं, जब उस कर्णिया की माता की म्रत्य हुई, तो उस बेक्ती ने अपनी बेटी को पालपोस के बढ़ा किया, यहां तक कहता संद में आ रही है, पालपोस के बढ़ा किया, तो कन्या बढ़ी है, लेकिन एक दिन वो कन्या इश्नान करके आ रही थी, और इसकी कूद्रश्टी अपनी बेटी पर पढ़ गए, इसके अंदर कामना नहीं जनम लिया और इसने कहा देवी, मैं तुम मेरी बेटी नहीं हो, बोले फिर, मैंने तुम्हें पाला जरूर है, बेटी तुम किसी और की हो, तुम उसे विभा कर लो, मैं तुमसे विभा करना चाहता हूँ, अपनी ही बेटी से विभा किया, अब उससे एक बेटी का जनम हुआ, अब ये बताओ, ये इसकी नातिन लगी है, क्या लगी इसका उत्तर दीजिए, अब मौर्वी सोचीने लगी, कि मेरे पास तो कोई इसका उत्तर नहीं है, कोई इसका मैं बेत्र हो गई हूँ, मेरे पास इसका कोई भी उत्तर नहीं है, अब कहा, इतना कही रहे थे, तो महत्मन इसने क्या काम किया, अपना खड़क उठाया, और भागी है, घटोचकस के पीछे, घटोचकस ने खड़क उठाकर फैंक दिया है, और पीछे से केश पकड़े हैं, नीचे गिर गई हैं, और कहा, देवी, तुमको युद में भी मैंने परास्त कर दिया, अब तुम हमारी पत्मी बन जाओ, तो इसने कहा, मैं अब आपको अपना पति स्विधार करती हूँ, दोनों आए हैं इंदरप्रस्त, और सब के बीच इन दोनों का भी लुए हुआ है, और क्या कहने हैं? हमारे, हमारे दोही रिस्तेदाथ, हमारे दोही रिस्तेदाथ", ये कैमरमेर भी नहीं है कहीं हाँ पर? कैमर वाला भी नहीं है? हमारे दो ही रिष्टेदा एक तो मेरी राधारानी अल्विली सरकार हमारे दो ही रिष्टेदा हमारे दो ही रिष्टेदा मेरे जीवन के जुड़ गए दोर मौर भी तेरे चरिनन में मेरे जीवन के जुड़ गए दोर मौर भी तेरे चरिनन में मौर भी तेरे चरिनन में मौर भी तेरे चरनन में मेरे जीवन के जुड़ गए दोर मौर आकर के और मोररी कि यहां बिदाई होने लगी है प्यारे भाव से सुनना यह बेटियां बड़ी अच्छी होती है काहे भी हाई भी दे सरे लखिया बाबुल मोरे काहे भी हाई भी दे सरे लखिया बाबुल मोरे भाईया को दीनी महल दू महले भाईया को दीनी महल दू महले हम को दिया परिदेस लखिया बाबुल मोरे काहे भी हाई भी दे लखिया बाबुल मोरे काहे भी दाए भी दे सरे लखिया बाबुल मोरे बेटिया बेटिया भ्यान रखने मेरी बेटिया वो मा होती है सस्राल महका कब तक है कब तक है महका जब तक माभाब है बेटिया जो होती ही न उनसे माहन कुछ हो नहीं करा सास तो केवलता नहीं मार सकती है प्यारे बैया को दीनी महल दो महले हम को दिया पर देश लखिया बाबुल मोरे हम को दिया पर देश लखिया बाबुल मोरे मैं तु बाबुल तीरे खूटे की गईया मैं तु बाबुल की रे खूटे की गईया जित हांके उठ जाओं लखिया बाबुल मोरे जित हांके उठ जाओं बाबुल मोरे बाबुजी से तूझती है बाबुजी पाल पोस्के बड़ा कर दिया मुझे पाला ना मुझे कौन सी कमी रादेगी क्या तुम्हें मेरी रोटी भारी पढ़ने थी बाबुजी पता है जो बाब कभी नहीं रोता है वो बेटी की बिदाई पर ज़रूर रोया करता है ताली नहीं देवियों ताली नहीं वो बार बार पुस्ता है मा क्या दिये सुनू जी मैं चारी में बेटी को ये समान ओर देती हूँ और वो कहता है तु दे दे करजा हो जाएगा बाद में मैं अपने आप उतालेंगा मैं आपकी बेटी की गव्दा रहा हूँ वो मा होती है जो साड़ी अपने लिए संजोग करके रखी है वो साड़ी अपनी बेटी के लिए रख देती है जब वो आएगी वो साड़ी वो साड़ी वो उसे खाना बनाते गर पे जो बाबो जी के पास रहते ती तो पहली रोटी बाबो जी उस बेती को ईया कर दिया गाने अब कूछने बाला नहीं कि कोई नहीं बुछता है वर अगर मैं सब पूछतें काम करा के को करा आता है तो बाबुजी पुछने, बेटा सब ठीक है, तो दीरे से कहती बाबुजी, सब ठीक है, आप चिंता मत करना, क्योंकि उसे पता है, अगर बता दिया बाबुजी से, वो अपनी साथ से कहती है, बाबुजी, माजी, तुम सब को गाली देना, मेरे पिता को गाली कभे मत दे देना, वो क्या दी है, मेरे पिता को गाली मत देना, में तुम बाबुल तेरी बेलए की खुडिया, में बाबुल तेरी बेलए की खुडिया, मैं बाबु तेरी उभित नहीं आ घरे घरे में है की देखो देवी अप मैंने आपको रुलाने के लिए नहीं गाया है एक भी माता के हां सुने ही आने चाहिए यह बेटी आंगोती आगी होगी बाबुजी की आद अब कोई पुछने बारा है कोई नहीं गुस्ताव हम तुमा बुल तेरी बेले की कलिया हम बाबुल तेरी बेले की कलिया घर घर में है की जाए लखियां बाबुल मोरे घर घर में है की जाए लखियां बाबुल मोरे कोधी तरी से डोला जो निकिला बीर निखाए पजार लकियां बाबुल मूरे बीर निखाए पजार वो बहिया जो चुटिया पकड़ के घुमा करता था न आज वो सबसे जाधा रोता है आपको मालूं यहां क्या होता है मुझे यहां का तो पता नहीं है पर वो बेला लेके जाता है गाउं के बहार और बेहन उसमें से दो मुठी अन लेती है पेचे की और फैंस लेती है आज से मेरा अनका सम्मद यही तक था आज के बाद अनका सम्मद समाब दोने जा रहा है कौन तुमें याद करता है वो मा होती है जो बराबर तुमें याद करती है वो मा होती है जो केवल तुमें याद करती है ध्यान से रखना प्यार है मा बाप का रिन कभी उतर नहीं पाता कभी जीवन पढ़ियंतर भी मा का रिर नहीं उतर पाता पिता कारिन कभी उतने ही बाधा, वो मा है काँए भी आए विदेश लखिया बावुल मोरे कोहे नाए विदेश रटिया बावुल मोरे तारो भरी मिली गुडिया चोली चूटा सहेली का साथ लखिया बावुल मोरे चूटा सहेली का साथ लखिया बावुल मोरे सब चूट गए, वो रिस्ते नाते चूट गए, वो सहेलिया चूट गए तुम सब भी सहेली में खेली होगी ना देलियो इसलिए कोई रुदन नहीं क्योंकि मुझे इस बजन को यहां बंद करना पड़ेगा बिल्पिली और इस तरह से माता मौर्वी की विदाई हुई है और आज माता मौर्वी को इंध्र प्रस्त में विभा गया गया है जब विभा संपन हुआ है तो भीम ने कहा जाओ अपनी माता हिडंबा के पास जाओ अपनी माता से कहना अभी सन्यास का समय नहीं हुआ है अभी हम पांडो पर भी पत्ती है उनसे कहना वो किष्ण का भजन करें और तब चले हैं हिडंबा आज अकास मार्ग से देख रही है कि मेरा पुत्र घटोचकस किसी को पीठ पर बठाती लाया है माता मौरवी ने चर्ण बंदन किया है कहा कोन हो बेटे बुले मैं आपकी पुत्र बदू हूँ आज चर्ण बंदन करके आशिरवाद प्राप्त किया है आशिरवाद और आशिरवादों की संकला प्रणाम की संकला जहां प्रणाम होता है वहां जीवन में अच्छे परिनाम अवश्य रूप से आया करते हैं इसलिए सदा अपने साथ ससुड का चर्ण बंदन क्या करो पती की चर्ण बंदन क्या करो त्यां रखना सुभाई सुभाई उठकर जो माता हैं अपने पती का चर्ण बंदन करती हैं उनके जीवन पे कभी कोई कमी नहीं आया करती है तो प्रिणाम किया है वंदन किया है माताई रम्मा ने अपनी कले से लगाया है बुड़े आनंद के साथ और माताई रम्मा ने कहा पुत्र बधू तेरे चित्वन में कृष्ण बस जाएंगे तेरे चित्वर्ती में राम बस जाएंगे और उसने कहा माताई जी क्या करूँ बुले मेरे इश्ट भगवान किष्ण है तो भी उन किष्ण का आश्चे लिया कर और वो किष्ण का आश्चे लिया की है कुछ दिन बाद माता मूर्वी गर्वबती हो गई है जन्नी जनी तू भगवान का भगवान का भगवान पैदा नहीं होता है तो आपने राक्षसों को जनम ही दिया इससे ज़्यादा कुछ नहीं है ताली बजा दीजी देवियों कैसे बच्चों कैसे जनम देपाऊगी कैसे जनम संबब है कामनाओं और वाश्णाओं में राक्षसी बच्चों को जनम दिया जाता है जो माता है आज भी हम आपको बता रहे हैं अगर आपके घर की बहु बेटी कभी गर्वनी हो तो चंदन की लखडी चंदन की लखडी का पानी हमेशा पिलभाओं से कौन कहता है शीरी हनुमन तिलला को प्रिनाम कराओं आपके वह लोगहिते हैं कि माता yamhan अची को प्रिनाम नहीं कर सकती हैं नहीं कर सकती हैं राम चनीमान अर अहे हनमान चालि साहित जूआ है पड़े हनुमान चालि जो यह पढ़े हनू माने चादी सा हुई सिद साखी गोरी सा जो यह पढ़े हनू मान चाली सा जो यह पड़े हनुमाने चरीशा जो यह पड़े हनुमान चालीशा हो यह सिद्धि साखी गोरीशा शंकर और पारवती साक्षी ले रहे हैं लेकिन ध्यान लग न और जो लोग कहते हैं हमारा बिभा नहीं हो रहा है मैं उनको भी कहूँ जिन माताओं के जिन बेटियों के विभानी होते हैं पीपल के नीचे बैठकर पन चतुर मुकी दीपक बना कर सरसो के तेल का अगर हनुमान चालीशा का पाठ एक दिन में एक बार किया जाए तो अच्छे बर्की प्राप्ति हो जाती है जिन पती पत्नी में अच्छे सम्मन्द ना हूँ वो पीपल के व्रक्ष की नीचे अगर हनुमान चालीशा पढ़ें तो उनका जीवन बड़ा सुखत वीता करता है हम गजरोला में यही बात बता रहे थे कि भईया पती पत्नी हनुमान चालीशा अगर पढ़ने तो जीवन सुखत वीत जाएगा अब उनकी जो पत्नी थी बड़ी नफरत करती थी अपने पती से तो वो पहली जाखे वैट जाती और पती जैसे हाथ मुध होके आता तो वो एक ही चुपाई गाया करती थी भूत पिशाच निकट नहीं आवा भूत पिशाच निकट नहीं आवा महावीर जब नाम सुनावा गोते पिसाच निकट नियावा तो मैया समय जाद हम आप कर लेंगे नहीं सही समय पर हम आपको छोड़ के जाएंगे इधर माता मौर्वी कहती है अपनी मा से सास मा से मैया देखोई हनुमान चालिसा हमें नियम लेती है कि हमें जब अच्छा सद्गुरु मिले सद्गुरु भगवान या तो किसी ब्रहमन को बनाया जा सकता है या पिसी संत को बनाया जा सकता है किसने मंत्र लिया था हनुमान चालिसे तुम्रो मंत्र लिया था हनुमान चालिसे विभीशन मान तुम्रो मंत्र लिभीशन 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 मान तुम्रो म बेवियों बड़े भाव से आज बावा श्याम हमारे हाँ प्रकठ होने जा रहे है आज पक्षी उन्हें चेकना श्रू कर दिया है और आज माता की गोद भराई होने लेगी है कुछ होगा पायो जी मेने राम रतन धन पायो बस तू अमोलिक दी मेरे सदू गुरू किरपा करे अपनायो भायो जी मेने राम रतन धन पायो बायो जी मेने राम रतन धन पायो हाथ जाती देव बायो जी मेने राम रतन धन पायो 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 जो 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 भायो जी मेने रा मेरतने धने पायो भाया भाव से बैठ जाईए बड़े भाव से हम आज ठाकुर्जी के प्रिकटो सब की कथा आपको रुसे स्वादन कराने जा रहे है क्या भरोसा, क्या भरोसा क्या भरोसा, क्या भरोसा क्या भरोसा है इस जिंदगी का साथ देती नहीं है इसी का क्या भरोसा है इस जिंदगी का साथ देती नहीं है इसी का साथ बास काती बाद देती नहीं है क्या भरोसा हमसा यह की आपके ठिशली का इस जी आपके प्यावीं हना भरोसा जम्मा भुझ जाएगी जलते जलते साथ रुख जाएगी जलते जलते दम निकल जाएगा हाथ उपर मेरी बैया दम निकल जाएगा आदिनी का क्या फरोसा है इस जिन्नकी का हारे के सहारे की हम रहेना महबत रहेगे दाथता अपनी बनिया कहेगे हम रहेना महबत रहेगे दाथता अपनी बनिया कहेगे हम रहेना महबत रहेगे दाथता अपनी बनिया कहेगे ना मुरह जाएगा आदिनी का क्या भरोसा है इस जिन्नकी का क्या भरोसा है इस जिन्नकी का क्या भरोसा है आदिमी का नाम रहे जाएगा आदिमी का ये तो दुझ दुनिया है आनी जानी ये तो दुझ दुनिया है आनी जानी और बीत जाएगी तेरी रुवानी फ़र जुपूरा फूलों में सजी रहे हैं श्री बिंदा बने बिहारे फूलों में सजी रहे हैं फूलों में सजी रहे हैं शीवन्दावन पिहारी फुनाओं में सज रहे और साथ सज रही है और साथ सज रही है विश्मालों के गुलारे और साथ सज रही है और साथ सज रही है विश्मालों की दुनावी फूलों सज रही है और तेरा समकुट सर पर रखा है इस अदा से तेरा समकुट सर पर रखा है इस सज रही है करुणा भर से रही है करुणा भरी निगासे करुणा भर से रही है करुणा भरी निगासे इन दोनों पे मैं सद के इन दोनों पे मैं सद के और प्यारे एक आदशी की तिथी पड़ी है चिरियों ने चैक ना सुरू कर दिया है और आज कोन आने वाला है आज मेरे श्याम का आगमन होनी जाना है आज मेरे खातिव श्याम की तठोनी वाला है आज मानों आकास में बिजली अगड़कणानी लगी है और कोन आरा है मोर्भी घर आनंद भयो मोर्भी घर आनंद भयो मौर विगर आनंद भयो, जै हो स्रे शाम की मौर विगर इंद भयो, जै हो खाटो शाम की मौर विगर विगर आनंद भयो, जै हो खाटो शाम की जोगी प्याराता मुखणा है घुंगरा लेके मौर विगर आनंद भयो, जै हो खाटो शाम की जै हो खाटो शाम की सब खड़े हो जाईए जोग जोग जीवे तेरा शाम भिहारी जोग जोग जीवे तेरो शाम भिहारी जोग जोग जीवे तेरा शाम भिहारी शाम भिहारी तेरो कुंज भिहारी जोग जोग जीवे तेरो शाम भिहारी पता है मैया आज तो तुम्हारा सगे रिष्टेदार भी मुझे बढ़ाई लिने से रोक नहीं पाएंगे तो जीजीवे जल्दी लिनी मंच पर आजाओ और मुझे बढ़ाई तो तुम्हें देनी पड़ेगी आज और क्या जल्दी लिनी आते नहीं जिने बढ़ाई दी नहीं वो लोग आ रही है और दल्दी से आईए और क्या दे दो बढ़ाई मैया दे दो बढ़ाई बाबा जनम सुन आई और भी मैया दे दो बढ़ाई पहली बढ़ाई इसके बाबा जी की आई पहली बढ़ाई इसके बाबा जी की आई दादी ने कुसिया मनाई और भी मैया दे दो बढ़ाई दे दो बढ़ाई मैया दे दो बढ़ाई लाला जनम सुन आई और भी मैया दे दो बढ़ाई दो बढ़ाई हो बढ़ाई दो बढ़ाई हो अधे राखे बढ़ाई हो अधे नामे बच्छे नामे बच्छे नामे बच्छे नामे मतो नरेभी बच्छे मताने दीए बच्चे नामें उपर बच्चे नामें शोने मकिया देदो बधाई बधाई हो तिका भेलोंगे मैं अबिंदि आफिलोंगे कुंडल की दे दो साही ओमोर्नी मैया दे दो बाधाई सामजा नम सोन आई ओमोर्नी मैया दे दो बाधाई सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई सारी दुन्या में गुजे इनका जैका रहा है सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई हो सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई सामजा दो बाधाई सबको हाथ उठाने है वड़ी भाव से पता है आपको कल जो है बड़ा सुन्दर उस सब होने वाला रुकमण मंगल वाला ऐसे कथा का विशे नहीं है लेकिन हम लोग अलग से करते हैं गोबर्दन भगवान की पुजा भी कराते हैं तो जिने कन्यादान लीना है वो कल कन्यादान ले सकते हैं बड़ा सुन्दर भाव रहेगा हमारा यहां पर और जिने वस्त्र लाने हैं कन्यादान में बर्तन दीने हैं कोई गोव माता को अगर पंका दीना चाहता है तो पंका लगा सकते हैं 21 पंके लगने हैं गोव साला में आप एक पंकी का दान कर सकते हैं कल नियादान के रूप में कल बड़ा सुंदर अफसर है आप कल कूलर दे सकते हैं गायमाता के लिए कल आप वस्त्र का दान कर सकते हैं कल आप जैसा आप से छमदा हो हाद उलाक उठाकर छापती लक सब छी नीरी मुसे अकिया मिलाएके मुसे अकिया मिलाएके अकिया मिलाएके मुसे ने ना मिलाएके अकिया मिलाएके मुसे ने ना मिलाएके मुसे ने ना मिलाएके मुसे ना मिलाएके हाथ उतल और घुम के के ना है सब को घुम ना है मुहे अधम कर दी नेना मिलाई के मुझ को अपना बनाई के छाकोती लग सब छी मेरे मुझ से नेना मिलाई के अपने लग से नेना मिलाई के खुष्या बनाएंगे मिले के शादी आप अपर कीजिए गोरी गोरी बैया मोरी हरी हरी चुडिया एक हासित पे रखो, डली रखो, एक बाजू में रखो और क्या बैया आप घुम के के ना है घुमना है सबको बैया पकड़ हरी लीडियों से अप्या मिलाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए मोहे आधम कर दी नीरी मुसे नेना मुलाए मुख में कर दे दी उसे नेना में डए किश्र का नहीं आके वली वली जाओ किश्र का नहीं आके वली वली जाओ मेरे साबरी आके वली वली जाओ मोहे सुहागन की लिए कौन कौन हो इस वहागन आते पर सरम मत कर उसी दे आते पर अच्छा जगह नहीं मिल नहीं होगी घूमने के लिए तो पड़ो सर को ऐसे कर दो पीछे से जो नहीं नहीं करेगा उसे उसके परोसुन से जगह मोहे सुहागन की लिए मोंसे अखिया मिलाए थे कने के देरे मोंसे अखिया मिलाए थे हाथ शुआ की पधाई हो राषिदा अरा आर बली बली जाओं मैं तो तो पे रंगे रचिया बली बली जाओं मैं तो तो पे रंगे रचिया बली बली जाओं मैं तो तो पे रंगे रचिया मोही अपने रंगे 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 रचिया तो से जय ना मिलाएं भाग जाके अरी बली जाओं मैं तो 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 अर आगे लेके क्या अ चापती लगत सब छी मेरे मोचे अबना बेनाएं चापते लगत सब छी अ फे रहता मेराएं बढ़ाई हो मेरे प्यारे हाथ जाही हो और अपने रंग रंग ली नीरे मूं से अपना बनाएगे अपने रंग रंग ली जीजित सेज़ा बनाएगे मेरी चुन्द्री पे पढ़े गयो दाग री जाने कैसो चटक अलो मेरी तो निरी पे पढ़ी गयो सागेरी से सो चट के रखे डारो श्याम तो ही जंग मैं तो तो ही जंग मैं तो तो ही जंग के लूँ हाथ पर विवानी बननी जाओंगी मस्तानी बनने जाओंगी अरी रसी आकी विवानी बननी जाओंगी मैं तो छली आकी विवानी बनने जाओंगी अरी गोरी गोरी बैया में हरी हरी चुड़ियां और क्या गोरी गोरी बैया में हरी हरी चुड़ियां अर बस आखरी बार घुमना है सब्कों तेन भार गुमना फिर आरती करने जा रहे हैं वह ऑई यह पकड हरी टुआ ममनाें के भंब ने ना मी लएके हुड अपना है ने लएकsite नेना मीनाइके मुक्षों अपनापनाइदे, छापके लक्त सब चीदивать नेना सभी माता अपने अपने दीप जलाले और जल्धी से आरति के तईयर्या कल की मैं सूचना दे दू, कल वस्त दान होगा, अनदान होगा आप अनका दान कर सकते हैं, वस्तर का दान कर सकते हैं, कल आप गवुमाता के लिए किस पंखो का दान कर सकते हैं, कुलर का दान कर सकते हैं, किसी बेटी के लिए आप सलाई मसीन का दान कर सकते हैं, गुरुपुनी मा पर ग्यारे बेटियों का विभा होने जा रहा है, सब पना आर्थी में पर वेस. आप सब्सक्राइब आप सभी अपने पने इपक जगाएंगे. बहुत वीडियो भाने पर दिपक को जड़ा पिस्थ देहां जाएंगे. इपको बिद्धियो लेनी देगा. ये दीपको की वीडियो जब लेनी आईएंगे. हरि ही ओ चंद्रमामन सोजात चक्छो हो तूर्ज्यो अजायता. सोत्राद्वा युष्च्व प्राण श्यमुखाद अगनी रजायता. इदगुं हवी ही प्रजननम्मे अस्तुल सवी रगुं सर्वा का रग्गो स्वस्ता है. आत्मसनी प्रजासनी पसुस्वनिलो कसन्य वैसनी अगनी ही प्रजाम वहुलाम में करोत्वन्नम पयो रेतु अस्मा सुधत्ता. आर आर्तिक्यम्दी के सभी से प्रात्ना रहेगी आर्ति में धक्का मुक्का ना करें. आराम आराम से नंबर नंबर से सभी आर्ति करते रहें जिनके अपने दीपक अपने दीपक जला लिए किसी को देने की जुरूत नहीं है. आर्तिकुंज बिहारी के सिगिर धर क्रेश्न मुरारी के गले में वेजंती भाला बजावे मुरली मदुर वाला स्रवण में कुंडल जल काला नंद के आगन नंद लाला गगन सम अंग आंत काली राति का चम के रही आधी राति का चम दिरही भाली लतन में थाडे वन माली प्रमर से जलक कस्तूरी तिलक चंद्र से जलक लालित छाबी शामा प्यारी के सिगिर धर क्रेश्न मुरारी ति आरति कुझ भी आरे की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी ति कनक मैं मोर मुपट भिल से देवता दरिशन को तर से गगन सो सुमन रासि भर से बजे मुर चंद्र मधूर मेर दंग वाली नी संग अतुले रति गोब कुमारी की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की आरति कुझ भी आरे की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की जहां से प्रकट भई गंगा सकल मन हारिण स्री गंगा स्परन से होत मुह भंगा स्परन से होत मुह भंगा बसी सिवसी जठा के भी भर अग की चरण रति स्री बनवारी की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की आरति कुल्च विहारी की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की चमकती ओज्वल टतरेडो की भज रही ब्रना बन बेडो की भज रही बेंदा बन बेडो चहुँ दिसिग्वा चहुँ दिसिग्वा आसत म्रद दंग चांदिनी संग काटत भाव पंग एन सोन दीन दुथारी की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की आरति कुल्च विहारी की सिगिर धर क्रेश्न मुरारी की आरती गुझ्ज विहारी की तिगिरधर त्रेष्ण मुरारी की घरपूर गोरम तर्णा वतारम शंतार सारम गुर्गेत्यारम वदावसंतम हद्यारम विंसे भवंबमानी सैदम्नमा मतार माला कुल्काल काले कपल माला किस्ते किराए निगंवाराई दिगंवाराई नमा सिवायों नमशिवाय खुंभीव माचत्य पिता तुमोबमधो बंदोच सख्वातुमी खुंभीव वेज्या धम्रं तुमेव सरमा महिर्ण इवे実 हरी रामा रं लम राम रमा भर्रामाहरी केशन, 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 हरे, हरे को वेंदे वोलो, हरी गोपाले बोलो रादा रमने हरी को मिन्दे बोलो जिन का रख वाला मेरा स्यां में उनकी वन बेगाडे काम। जिनका रखे वाला मेरा जामें उनके कौन बिगाड़े काउँ ऐसे नहीं, उठाइए दोन वाल, जोड से, जोड दैट तालिया उसाथ भाव के साथ वह जिनके हाथ में थालिया है ना, वो मत उठाना भी तालियोल को ठीको ठीक है तो जिनके हाथ में आरते के थाली नहीं, अद्ञेया इथे उठाएए द दिल्कु पर देखर्या ईतालियों के साथ इतनी तालियों किया ओवाज वाँत ये आज ŻD表, थे, तालियों के साथ जे रदी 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 जे रदी रदी सभी बोलेगे मिलगर के बोले बाबा शाम की यह हो आज इकादशी भी है और आज भगवान प्रिकट भी दोनी चीज़